Hello dear student, good afternoon सभी को गुड आफ्टरनून। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो देखो आज वाली क्लास के अंदर आपका जो टॉपिक है, वैसे आप सभी लोगों ने देखा होगा कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं protection के बारे में। और आपको सभी को पता है कि protection से फिक्स से लगभग एग्जाम में क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पूछा भी जाता है। तो protection वाले टॉपिक में मेनली तीन चीजें आती है, कौन कौन सी? एक आता है आपके पास में सर्किट ब्रेकर, नेक्स्ट आता है आपके पास में फ्यूज, और एक होता है आपके पास में relay, लाइटनिंग अरेस्टर, और ये सारी चीजें आपके पास में पूछी जाती है। तो protection में से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो होता है वो आपके पास में relay का होता है, और relay में से लगभग आपको फिक्स है एक क्वेश्चन आपको एग्जाम के अंदर मिलता ही मिलता है। तो आज का जो अपना टॉपिक रहेगा आज की क्लास का, वो आपका relay का टॉपिक रहेगा। और अपन relay के अंदर जो है आपके पास में मैक्सिमम जो भी न्यूमेरिकल पोर्शन होता है, आपने नाम सुना होगा पीएसएम, पिकअप करंट, या फिर इंपॉर्टेंट जो भी रिलेज होती है उन सभी के बारे में यहां पर डिस्कस करेंगे। और प्लस अपन उसके ऊपर जो है क्विज है वो भी करने वाले हैं आज के सेशन के अंदर। तो देखो पहले अपन एक काम करते हैं, जो भी आपके पास में कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको सिखा देता हूं, और लास्ट में जो है टेन क्वेश्चन या फिफ्टीन क्वेश्चन का अपन जो है क्विज के फॉर्मेट में भी अपन करेंगे relay से रिलेटेड, जो आपको एग्जामिनर पूछ सकता है एग्जाम के अंदर। तो दोनों चीजें अपन करेंगे आज के सेशन के अंदर, वो आपके पास में टॉप कॉन्सेप्ट भी रहेंगे relay से रिलेटेड, एंड अगर अपन बात करें दूसरा तो यहां पर कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करेंगे अपन, जो आपको एग्जामिनर पूछ सकता है एग्जाम के अंदर। तो देखो आज की क्लास के अपने पास में टारगेट जो रहेगा वो क्या रहेगा, relay क्या होती है और relay के टाइप्स जो है वो कौन कौन से होते हैं। एक तो relay के बारे में पढ़ने वाले हैं, relay के टाइप्स कौन कौन से हैं वो हम पढ़ने वाले हैं। प्लस यहाँ पर हमारे पास में एक न्यूमेरिकल पोर्शन जो होता है वो आपके पास में पिकअप करंट का होगा, या फिर आपके पास में जो है एग्जामिनर और क्या क्या आपको यहाँ पर पूछ सकता है, जैसे पीएसएम पूछ सकता है, time of operation of relay के बारे में पूछ सकता है। तो जो भी चीजें आपको एग्जामिनर यहाँ पर पूछ सकता है उन सभी के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। क्लियर? तो देखो यहां से अगर हम बात करें इसके अंदर तो क्वेश्चन जो है वो आपको एग्जामिनर यहां पर क्या पूछेगा, पहले हम वो बात करते हैं। तो यहां पर हमारे पास में सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं relay है ना। अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले कि बताओ relay क्या होती है, तो देखो relay जो है आपके पास में एक सेंसिंग डिवाइस होती है जो आपके पास में फॉल्ट को सेंस करती है power system के अंदर, और किसको इंफॉर्मेशन देती है, सर्किट ब्रेकर को। ध्यान रखना relay क्या होता है, तो आपको एग्जामिनर पूछ सकता है कि बताओ relay क्या होता है, तो आप यहां पर एक पॉइंट बोलोगे कि relay जो है वो आपके पास में क्या है, वो है सेंसिंग डिवाइस है, relay क्या होगा आपके पास में? सेंसिंग डिवाइस होती है जो आपके पास में फॉल्ट को सेंस करती है। ध्यान रखना, relay कभी भी फॉल्टी सेक्शन को रिमूव नहीं करती है। फॉल्टी सेक्शन को रिमूव जो करता है वो कौन करता है? सर्किट ब्रेकर जो है वो फॉल्टी सेक्शन को रिमूव करता है। relay ओनली फॉल्ट को सेंस करेगी और इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगी किसको? सर्किट ब्रेकर को। क्लियर? तो यहां पर ध्यान रखना, अगर आपको पूछ ले बताओ व्हाट इज द relay क्या होती है, तो आप यहां पर बोलोगे it is a sensing device which sense the fault and provide information to circuit breaker. तो यहां पर आपके पास में क्या होगा? It is a sensing device which sense the fault, which sense the fault, sense the fault and provide information to circuit breaker, provide information to circuit breaker, information to circuit breaker. तो यहां पर ध्यान रखना, relay का काम यह है बस ओनली फॉल्ट को सेंस करना और किसको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराना, तो सर्किट ब्रेकर को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराना, ये आपके पास में relay का काम होगा। क्लियर? हाँ, इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइस एकदम सही है भूपेंद्र कुमार। तो देखो यहां पर relay दो टाइप की होती है, कौन कौन सी? एक होती है आपके पास में इंडक्शन टाइप relay और एक होती है आपके पास में अट्रैक्शन टाइप relay. आपको एग्जामिनर यहां पर क्वेश्चन पूछता है कि अट्रैक्शन टाइप relay कहां यूज करते हैं, इंडक्शन टाइप relay को कहां यूज किया जाता है। अगर हम इसके बात करें तो यहां पर आपके पास में दो टाइप की relay होगी, कौन कौन सी? एक होगी आपके पास में इंडक्शन टाइप, तो यहां पर हमारे पास में क्या है, इसके क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो यहां पर दो तरीके से क्लासिफाइड करेंगे हम relay को, दो तरीके से क्लासिफाइड करेंगे। एक होगी आपके पास में induction type relay, induction type relay, induction type relay, और यहां पर होती है आपके पास में दूसरी होती है अट्रैक्शन टाइप relay. ये होगा अट्रैक्शन टाइप relay. आपको एग्जामिनर यहां पर क्वेश्चन पूछता है कि बताओ इंडक्शन टाइप relay को कहां यूज करते हैं। आप जल्दी से बताओ, अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले कि इंडक्शन टाइप relay को कहां पर ऑपरेट करवाते हैं, एसी के केस में यूज करते हैं या डीसी के केस में यूज करते हैं या फिर दोनों एसी और डीसी दोनों में यूज करते हैं। जल्दी से बताओ, अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले कि इंडक्शन टाइप relay को कहां पर यूज किया जाता है, एसी एप्लीकेशन में या फिर डीसी एप्लीकेशन में, तो क्या आंसर आप बताने वाले हो यहां पर? जल्दी से कमेंट के थ्रू जल्दी से रिप्लाई करो सभी स्टूडेंट। और सेम अट्रैक्शन टाइप relay को जो है हम कहां पर यूज करते हैं, एसी एप्लीकेशन या फिर डीसी एप्लीकेशन में, ये आपको एग्जामिनर पूछता है। तो अगर आपको नहीं पता हो तो ध्यान रखना, इंडक्शन टाइप relay जो है वो ओनली एसी के केस में ही ऑपरेट होती है ना। इंडक्शन टाइप relay जो है वो कहां पर ऑपरेट होगी, तो यहां पर इसको अपन यूज करते हैं एसी के केस में ओनली। लेकिन हाँ, अट्रैक्शन टाइप relay जो है वो आपके पास में both AC and DC, AC and DC दोनों में यूज की जाती है। लेकिन इस चीज का भी ध्यान रखना, अट्रैक्शन टाइप relay में को अपन यूज ही नहीं करते हैं।
अट्रैक्शन टाइप relay को हम यहां पर यूज ही नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि अट्रैक्शन टाइप relay के अंदर क्या होता है, एक डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम होती है। एग्जामिनर ये क्वेश्चन पूछता है कि बताओ किस relay के अंदर डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम होती है, तो आपका आंसर क्या होगा, अट्रैक्शन टाइप relay. यहां पर आपके पास में रेयरली यूज करते हैं अपन, ध्यान रखना इसको अपन क्या करते हैं बताओ, रेयरली यूज करते हैं, रेयरली यूज बिकॉज, क्यों आपके पास में, तो because of, because of doubling effect, because of doubling effect problem. तो यहां पर आपके पास में क्या डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम होती है, इसीलिए हम इसको यूज ही नहीं करते हैं। क्लियर है? तो ये आपको समझ में आ चुका होगा कि आपके पास में इंडक्शन टाइप को कहां यूज किया जाता है, एसी में, और आपके पास में अट्रैक्शन टाइप को कहां यूज किया जाता है, बोथ एसी और डीसी में, लेकिन रेयरली यूज किया जाता है इस प्रॉब्लम की वजह से। अब देखो relay के अंदर अगर अपन इंपॉर्टेंट रिलेज की बात करें जहां से आपको एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, वो आपके पास में जो ज्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं आपको डिफरेंशियल relay में से। पहला क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि डिफरेंशियल relay जो है वो आपके पास में यूनिट protection relay होती है या नॉन यूनिट protection relay होती है। तो ध्यान रखना, आपको एग्जामिनर अगर पूछ ले कि डिफरेंशियल relay जो होती है वो यूनिट protection होती है या नॉन यूनिट protection होती है, जल्दी से बताओ क्या आंसर बताओगे। यहां पर दो वर्ड लिख रहा हूं मैं, एक होगा आपके पास में यूनिट protection, एक होगा आपके पास में यूनिट protection एंड सेकंड होगा आपके पास में नॉन यूनिट protection. ये एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ चुका है आपको एग्जाम के अंदर और बार बार ये रिपीट होता है कि जो डिफरेंशियल relay है वो किस टाइप की relay होती है। क्या आंसर रहेगा? डिफरेंशियल relay जो है वो यूनिट protection होती है या फिर नॉन यूनिट protection relay होती है। तो ध्यान रखना, अगर आपको एग्जामिनर कभी भी अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ ले तो ध्यान रखना डिफरेंशियल relay जो है वो एक यूनिट protection relay होती है। क्यों? क्योंकि डिफरेंशियल relay एक स्मॉल फिजिकल स्पेस में ऑपरेट होती है। क्या होगा आपके पास में? डबलिंग इफेक्ट कैसे होता है बेटा, यहां पर ध्यान रखना डबलिंग इफेक्ट कैसे होता है यह भी मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर अट्रैक्शन टाइप relay के अंदर, यहां पर अगर हम बात करें अट्रैक्शन टाइप relay में, अट्रैक्शन टाइप relay के अंदर अगर हम बात करें तो अट्रैक्शन टाइप relay के अंदर यहां पर जो टॉर्क होता है वो टॉर्क डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आपके पास में क्या होता है, आई स्क्वायर होता है। क्या होता है आपके पास में? Torque directly proportional to I square होता है। और अगर एसी के केस में बात करूं मैं, फोर एसी, फोर एसी के केस में जो करंट होगा आई, वो आपके पास में होगा I M into sine omega T.
क्या बोला मैंने? एसी के केस में जो करंट होगा आई, वो होगा I M into sine omega T. और अगर मैं इस I am sine omega T को यहाँ पर रखता हूँ तो यहाँ पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क आएगा आपके पास में I M into sine omega T और उसका क्या होगा स्क्वायर। और यहाँ पर अगर मैं साइन का स्क्वायर करूँगा तो समझना डिफ्लेक्टिंग टॉर्क होगा I M square into sine square omega T और साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है one minus cos two theta है ना, और डिवाइड बाय टू। आप एक फॉर्मूला याद रखना कि साइन स्क्वायर थीटा जो होता है वो आपके पास में होता है one minus cos two theta divide by two. तो यहाँ पर आप रिप्लेस कर दो तो यहाँ पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क आएगा आपके पास में I M square into one minus cos two theta divide by two अगर आप करोगे तो देखो यहाँ पर हो क्या रहा है, टू थीटा की जगह आप यहाँ पर टू ओमेगा टी कर दो क्योंकि यहाँ पर ओमेगा टी है। अब देखो सप्लाई की फ्रीक्वेंसी एक्चुअली क्या होती है फिफ्टी हर्ट्ज, मतलब आपके पास ओमेगा है अगर मान लो, अगर सप्लाई फ्रीक्वेंसी ओमेगा है, इफ सप्लाई फ्रीक्वेंसी क्या है आपके पास में ओमेगा है अगर आपके पास में, तो आप मुझे बताओ टॉर्क की फ्रीक्वेंसी यहाँ पर कितनी हो रही है, तो टॉर्क की फ्रीक्वेंसी यहाँ पर जो है वो टू ओमेगा है। इसका मतलब है कि यहाँ पर अट्रैक्शन टाइप relay में जो टॉर्क लगता है वो टॉर्क डबल फ्रीक्वेंसी का लगता है, टॉर्क डबल फ्रीक्वेंसी का लगता है, इसी को अपन बोलते हैं डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम। तो ध्यान रखना अट्रैक्शन टाइप relay को हम एसी एप्लीकेशन में बहुत रेयरली यूज करते हैं, यूज नहीं किया जाता है, ओनली डीसी में हम यूज करते हैं अट्रैक्शन टाइप को। लेकिन मैंने क्या बोला, दोनों में यूज कर सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं यूज करते हैं एसी में, क्योंकि यहाँ पर डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम होती है। समझ में आ गया भूपेंद्र कुमार कि डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम का मतलब क्या है कि आपके पास में अट्रैक्शन टाइप relay में जो टॉर्क की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सप्लाई फ्रीक्वेंसी का डबल होती है ना, तो डबल फ्रीक्वेंसी के साथ में अगर ये ओसिलेट करेगा, टॉर्क लगेगा, उसको बोला जाएगा डबलिंग इफेक्ट। क्लियर? हाँ चलिए अब हम आते हैं अगले टॉपिक पर, जहाँ पर हम बात कर रहे थे, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं टाइप्स ऑफ relay के अंदर। तो अगर आपको एग्जामिनर पूछ ले कि बताओ ये जो डिफरेंशियल relay है ये अट्रैक्शन मतलब यूनिट protection relay है या नॉन यूनिट है, तो ध्यान रखना यूनिट protection relay वो relay होती है जो एक स्मॉल फिजिकल स्पेस में ऑपरेट होती है ना। एक स्मॉल स्पेस में अगर कोई भी relay ऑपरेट होती है उसको अपन बोलते हैं यूनिट protection. यूनिट मतलब क्या है, बहुत छोटा। और आपके पास में यूनिट protection relay जो है वो डिफरेंशियल relay होती है, ध्यान रखना। तो इसका मतलब आंसर क्या होगा कि यहाँ पर ये जो डिफरेंशियल relay है वो कौन सी होगी, unit protection relay, unit protection relay. और दूसरा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि बताओ डिफरेंशियल relay जो है कहां पर यूज करते हैं? तो ध्यान रखना डिफरेंशियल relay को यूज किया जाता है अल्टरनेटर या ट्रांसफार्मर के protection के लिए। ध्यान रखना अल्टरनेटर या फिर ट्रांसफार्मर के protection के लिए हम मेनली यूज करते हैं किसको, डिफरेंशियल relay को। ठीक है, तो यहां पर आपके पास में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा used for protection, used for किसके लिए बताओ, protection of transformer and alternator. तो ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग का protection करना है या अल्टरनेटर का protection करना है तो आपके पास में हम जो है डिफरेंशियल relay को हम यूज करेंगे। अब ये जो डिफरेंशियल relay है ना वो दो टाइप की होती है, कौन कौन सी? तो ध्यान रखना डिफरेंशियल relay दो टाइप की होती है। पहला टाइप होता है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल relay एंड अगर हम बात करें सेकंड जो है वो सेकंड होती है परसेंटेज डिफरेंशियल relay. तो यहां पर दो टाइप की अपन relay पढ़ने वाले हैं, एक होगा आपके पास में परसेंटेज डिफरेंशियल और नेक्स्ट होगा आपके पास में ऑर्डिनरी डिफरेंशियल relay. क्लियर? हाँ, एकदम सही बात है कि जो बुकोल्ज relay होती है ना बेटा वो भी एक यूनिट protection relay होती है। ध्यान रखना बुकोल्ज relay है वो भी यूनिट protection होती है और यहां पर जो डिफरेंशियल relay है वो भी यूनिट protection relay होती है। तो यहां पर डिफरेंशियल relay यूनिट protection होती है, अल्टरनेटर और ट्रांसफार्मर के protection के लिए हम यूज करते हैं। कैसे यूज करेंगे वो भी हम बात करेंगे। और ध्यान रखना ये जो डिफरेंशियल relay वाला पार्ट है ना ये आप सभी लोगों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि एग्जामिनर यहां से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है। अब देखो बात आती है कि ऑर्डिनरी डिफरेंशियल relay क्या होती है। तो ये जो मैंने आपके सामने डायग्राम बना रखा है, जैसे मान लो ये आपका अल्टरनेटर है, ये आपके पास में क्या है, अल्टरनेटर है, उसकी वाइंडिंग को मुझे protection करना है। तो उसके लिए ये जो बने हुए हैं इसको अपन बोलते हैं करंट ट्रांसफार्मर। ध्यान रखना ये जो है इसको बोला जाता है करंट ट्रांसफार्मर और ये भी है करंट ट्रांसफार्मर। ये आपके पास में जो है ये होती है ऑपरेटिंग कॉइल, ये जो है इसको अपन बोलते हैं ऑपरेटिंग कॉइल, ऑपरेटिंग कॉइल। अब देखो ये जो डायग्राम है ना, हो सकता है एग्जामिनर आपको ये डायग्राम बनाकर ना दे, एग्जामिनर यहां पर कंफ्यूज करने के लिए डायग्राम, इसी डायग्राम को थोड़ा सा मॉडिफाई करके बना देगा और इसी डायग्राम को क्या बनाएगा तो समझना, ये डायग्राम वो आपको एग्जामिनर कुछ इस तरह का बना देगा कि ये आपके पास में अल्टरनेटर की वाइंडिंग है और यहां पर आपके पास में क्या है, ये है current transformer. But current transformer का डायग्राम वो ऐसा नहीं बनाकर वो ऐसा बनाएगा करंट ट्रांसफार्मर को, समझना ये अल्टरनेटर वाइंडिंग है और यहां पर है करंट ट्रांसफार्मर। ये हमारे पास में क्या है, इस तरह से करंट ट्रांसफार्मर है। वो इस डायग्राम को इस तरह से बना देगा और एक्चुअल में डायग्राम यही होता है जो मैं बना रहा हूं अभी, एक्चुअल डायग्राम ऐसा ही होगा।
वो इस तरह का डायग्राम अगर बना लेगा एग्जामिनर तो समझना इसका मतलब क्या है। ये आपके पास में क्या है, ये भी ऑर्डिनरी डिफरेंशियल relay का ही डायग्राम है, जहां पर ये ऑपरेटिंग कॉइल होगी आपके पास में, और यहां से आपके पास में क्या आएगा, ये होगा करंट ट्रांसफार्मर सीटी, और ये सेकंड करंट ट्रांसफार्मर होगा, ये अल्टरनेटर होगा, और ये होगी आपके पास में ऑपरेटिंग कॉइल होगी। अब देखो समझना, आपको सभी को पता है कि यार ट्रांसफार्मर बना रहा हूं तो देखो ट्रांसफार्मर में दो वाइंडिंग होती है, एक होती है प्राइमरी वाइंडिंग और दूसरी होती है सेकेंडरी वाइंडिंग। तो ये होगी प्राइमरी वाइंडिंग और ये होगी सेकेंडरी वाइंडिंग। अगर आप इस डायग्राम में देखोगे तो यहां पर कोई प्राइमरी सेकेंडरी नहीं शो कर रखा है, तो इसमें आपको बाय डिफॉल्ट मान के चलना पड़ेगा। इस डायग्राम में आपको बाय डिफॉल्ट मान के चलना पड़ेगा कि इधर प्राइमरी है और इधर सेकेंडरी है, क्योंकि एग्जामिनर कभी ये डायग्राम बना देगा आपको और कभी आपके पास में ये वाला डायग्राम बना लेगा। मतलब कैसा भी डायग्राम एग्जामिनर यहां पर बना सकता है। अगर वो इस तरह के डायग्राम बनाता है तो यहां जो करंट आएगा वो प्राइमरी करंट होगा और इधर जो करंट जाएगा वो सेकेंडरी करंट होगा। तो मैं इसको स्मॉल I one लिख रहा हूं। यहां पर करंट आएगा वो आएगा हमारे पास में प्राइमरी करंट I टू लिख रहा हूं मैं, और इसका सेकेंडरी करंट क्या होगा, स्मॉल I to लिख रहा हूं मैं। तो देखो यहां से स्मॉल I to current आ रहा है, यहां से स्मॉल I one current आ रहा है, और यहां से जो करंट फ्लो होगा उसको अपन बोलते हैं relay करंट। तो अगर मान लो यहां पर आप केसीएल लगाते हो इस पॉइंट पर, ध्यान रखना इस पॉइंट पर अगर आप केसीएल अप्लाई करते हो तो यहां से देखो क्या होगा, आईआर करंट आ रहा है, यहां से करंट I to है और इधर करंट कितना जा रहा है I one, यहां से आईआर है, यहां से आई टू है और उधर जा रहा है I one. तो मैं क्या बोलूंगा यहां पर IR plus I two equal to क्या होगा I one. तो यहां से आईआर करंट जो होगा आई टू को इधर ले जाओ तो वो I one minus I two होगा। तो देखो एग्जाम में एग्जामिनर क्वेश्चन कैसा पूछता है ना, एग्जामिनर आपको यहां पर क्वेश्चन क्या पूछेगा तो समझना, आपको एग्जामिनर सीटी रेशियो देगा। क्वेश्चन की लैंग्वेज वहां अगर आप देखोगे ना, आपको सीटी रेशियो देगा न्यूमेरिकल में, आपको I one यहां पर दिया जाएगा, आपके पास में यहां पर सीटी रेशियो टू आपको देगा, आई टू आपको दिया जाएगा, और एग्जामिनर आपसे आके पूछेगा कि बताओ ये जो relay है वो ट्रिप सिग्नल करेगी या नहीं करेगी। अगर इस टाइप का न्यूमेरिकल वो बनाए तो क्या करना है आपको, यहां पर ये जो सीटी रेशियो होता है, ध्यान रखना सीटी रेशियो हमेशा क्या होता है, सीटी रेशियो, वो सीटी रेशियो होता है आपके पास में primary current upon secondary current. तो यहां पर सीटी रेशियो आपको देगा, प्राइमरी करंट आपको देगा, यहां का सेकेंडरी करंट निकाल देना। सेम यहां पर सीटी रेशियो देगा, प्राइमरी करंट देगा, यहां का सेकेंडरी करंट निकाल देना। यहां से दोनों के सेकेंडरी करंट को माइनस करके आप relay में से करंट निकाल दोगे। अगर relay करंट आ गया तो मैंने यहां पर एक वर्ड बोला था पिकअप करंट, है ना। पिकअप करंट क्या होता है, तो वो एग्जामिनर आपको पिकअप करंट भी देगा।
अगर मान लो आपका relay का करंट जो है अगर पिकअप करंट से ज्यादा है तो आपकी relay ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी, लेकिन हाँ अगर आपका पिकअप करंट कम है तो relay आपकी ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस नहीं करेगी। तो देखो एग्जाम्पल के लिए मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आप सभी लोगों को आंसर बताना है कि relay ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी या नहीं करेगी। तो फॉर एग्जाम्पल मान लो, फॉर एग्जाम्पल मान लो यहां पर आपके पास में मैं देता हूं ये 400 डिवाइड बाय 5 है, यहां पर 100 एम्पियर करंट आ रहा है, यहां पर आपके पास में 80 एम्पियर करंट है, यहां पर कोई भी डिस्टर्बेंस आया हुआ है और गिवन होगा आपके पास में, गिवन में हम बात करें पिकअप करंट, गिवन में बात करते हैं पिकअप करंट आई नोट जो है वो आपको एग्जामिनर यहां पर देगा, और आई नोट अगर हम बात करें तो ये होगा आपके पास में पॉइंट, अगर हम बात करें पॉइंट फाइव है, ये पिकअप करंट मैंने आपको दे दिया पॉइंट फाइव। जल्दी से बताओ यहां पर relay आपकी ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी नहीं करेगी। इस टाइप का न्यूमेरिकल आपके JE एग्जाम के अंदर पूछा गया है। आपको यहां का सीटी रेशियो देगा, ये प्राइमरी करंट देगा, ये सीटी रेशियो आपको देगा, यहां का इधर का सीटी रेशियो भी कितना है तो वो भी 400 डिवाइड बाय 5 है। यहां पर सेकेंडरी करंट देगा, ये करंट देगा आपको, आपसे पूछेगा बताओ ये relay ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी या नहीं करेगी। तो सभी लोगों को रिप्लाई करना है यस और नो, ट्रिप होगा या नहीं होगा, या ऑप्शन में ऐसा दिया होगा हम नहीं बता सकते, और ऑप्शन डी दे रखा होगा नन ऑफ दीज। तो बस आपको आंसर बताना कि relay यहां पर ट्रिप करेगी या नहीं करेगी। जल्दी से सभी लोग रिप्लाई करो। हाँ, good afternoon Anoop Bishnoi, good afternoon. चलिए जल्दी से रिप्लाई करो सभी लोग कि इस केस में अगर हम बात करें तो यहां पर क्या होगा इस न्यूमेरिकल के अंदर। तो देखो यहां पर ये फॉर्मूला यूज करना, सीटी रेशियो होता है वो प्राइमरी अपॉन सेकेंडरी करंट होता है। तो यहां पर ये मैंने आपको दे रखा है, आपको बस सेकेंडरी का करंट यहां से निकालना है, ठीक है। तो इधर की सेकेंडरी का करंट आप पहले यहां से निकालो कि कितना आएगा आपके पास में। तो देखो यहां से अगर हम बात करें इसके अंदर तो यहां पर मैंने क्या बोला, सीटी रेशियो जो होता है वो होता है आपके पास में 400 डिवाइड बाय 5 है, और वो होता है प्राइमरी करंट। इधर का प्राइमरी करंट कितना है 100 है, और सेकेंडरी करंट कितना है तो वो आपके पास में I2 आपको निकालना है, I1 निकालना है ना, यहां से आप I1 निकाल लो। तो एक काम करो, आप यहां पर 100 में 5 ऊपर ले जाओ और 400 का डिवाइड करो, तो यहां से I1 की वैल्यू आएगी 500 डिवाइड बाय 400, और ये वैल्यू आएगी आपके पास में 425, यानी कि 1.25। ये वैल्यू कितनी आ रही है आपके पास में 1.25 आपके पास में करंट आ रहा है। अगर हम सेकेंडरी करंट यहां पर बात करें इसके अंदर, तो बताओ इस साइड में क्या होगा, तो सीटी रेशियो आपको दे रखा है, तो इधर का प्राइमरी करंट 80 है और सेकेंडरी करंट क्या है आपके पास में, I2 है। एक काम करो, इसको ऊपर ले जाओ और यहां पर आप लेकर आओ, तो I2 करंट को ऊपर ले जा रहा हूं मैं यहां पर, 5 इंटू एट्टी आप मल्टीप्लाई कर लो, डिवाइड बाय 400 का आप डिवाइड कर लो, तो ये आएगा 400 डिवाइड बाय 400, तो ये आ रहा है 1 एम्पियर। तो मैंने क्या बोला, I1 करंट है 1.25, I2 करंट है आपके पास में 1, बस आप यहां पर माइनस कर दो, 1.25 में से 1 माइनस करो तो ये आएगा 0.25। और अगर ये 0.25 आ रहा है आपके पास में, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि यहां पर जो relay का करंट है, देखो ये जो relay करंट है वो पिकअप करंट से क्या है, ग्रेटर है। और ध्यान रखना, अगर आपका relay करंट पिकअप करंट से ग्रेटर होगा, अगर ऐसा होता है तो relay प्रोड्यूस ट्रिप सिग्नल, इस केस में क्या होगा, relay प्रोड्यूस ट्रिप सिग्नल तो आपके पास में प्रोड्यूस करेगी। क्लियर? अनूप कुमार का आंसर होगा नहीं करेगी। बेटा यहां पर relay ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी, हाँ ट्रिप करेगी, एकदम सही है। एक बार जल्दी से बता दो सभी लोग, ये सभी लोगों को क्लियर है कि relay ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी या नहीं करेगी। अगर इस टाइप का न्यूमेरिकल हमें पूछा जाए तो हम किस तरीके से करना है, हमें किस तरीके से करना है, वो क्लियर है सभी लोगों को? अगर क्लियर है तो एक बार सभी लोग जल्दी से रिप्लाई कर दो कि यहाँ पर जो ये ट्रिप सिग्नल वाला कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आ गया, क्योंकि ऐसा न्यूमेरिकल आपके एग्जाम के अंदर आया हुआ है ना, आपके SSC JE में भी आया हुआ है, अदर स्टेट AE JE एग्जाम के अंदर भी आपको पूछा हुआ है, ठीक है। तो ये न्यूमेरिकल कॉन्सेप्ट होगा, अगर आपको कभी भी ऐसा पूछा जाए तो आप इस तरीके से कर सकते हो। क्लियर? चलिए अब हम बात करते हैं, ये तो था आपके पास में ऑर्डिनरी डिफरेंशियल relay. अब देखो ऑर्डिनरी डिफरेंशियल relay अगर हम बात करें, इसके बाद में मैंने क्या बोला, दूसरी relay कौन सी होती है, वो होती है परसेंटेज डिफरेंशियल relay. तो ये जो परसेंटेज डिफरेंशियल relay है आपके सामने, इसका डायग्राम क्या होगा, यहां पर एक और कोयल आ जाती है, ये आपके पास में, ये तो होगा अल्टरनेटर की वाइंडिंग मान लो, ये ऑपरेटिंग कोयल है, यहां पर ये एक और जो कोयल होती है इसको बोला जाता है रीस्ट्रेनिंग कोयल। क्या होगा आपके पास में, रीस्ट्रेनिंग कोयल जो है इसको अपन बोल के चलते हैं। अब बात आती है कि यहां पर जो है रीस्ट्रेनिंग कोयल आईआर छोटा है, देखो आईआर कहां पर छोटा है, देखो relay का करंट जो है, relay का करंट पिकअप करंट से ज्यादा है। मैंने क्या बोला, पिकअप करंट वो मिनिमम करंट होता है जिसके ऊपर आपकी relay ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करती है। क्या बोला मैंने, relay करंट वो मिनिमम पिकअप करंट होता है जिसके ऊपर आपकी relay ट्रिप सिग्नल, मतलब ये पिकअप करंट जो होगा है ना, पिकअप करंट मिनिमम करंट होगा, उसके ऊपर relay आपकी ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी।
तो relay का करंट अगर पिकअप करंट से ज्यादा है तो ट्रिप होगा, अगर कम है तो ट्रिप नहीं होगा। ये कॉन्सेप्ट रहता है कि ट्रिप सिग्नल देखना है तो कैसे देखेंगे अपन, तो relay के करंट को पिकअप करंट से आप कंपेयर करके बता सकते हो। क्लियर? तो ये आपके पास में रहेगा कॉन्सेप्ट। अब हम बात करते हैं, देखो समझना, यहां पर अगर हम देखो क्वेश्चन की बात करते हैं तो थियोरेटिकली इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या पूछेगा आपको, कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए जल्दी से बताओ, अगर आपको इस टाइप का क्वेश्चन पूछ ले, फिर आगे अपन बात करते हैं परसेंटेज डिफरेंशियल relay की। तो 60 सेकंड है आपके पास में, अगर ये क्वेश्चन पूछ ले, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं ना, न्यूमेरिकल पोर्शन तो ध्यान रखना वो तब काम आएगा जब आपको कभी न्यूमेरिकल पूछ ले, और आपका जो आपके पास में अगर ये ध्यान रखना, न्यूमेरिकल जब पूछेगा ना JE में बहुत कम स्टूडेंट अटेंड करते हैं, बहुत कम स्टूडेंट जो है उसका आंसर देते हैं न्यूमेरिकल का। लेकिन न्यूमेरिकल पोर्शन पर मैं ज्यादा इस पर फोकस करता हूं ना, क्योंकि वो आपकी रैंक डिसाइड करेगा। ठीक है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन सभी करके आएंगे, जैसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया उसने तो ऐसा क्वेश्चन सभी लोग करके आएंगे ना। हाँ मुझे पता है थ्योरी आते से ही तो आप सभी लोग एकदम सभी लोग रिप्लाई करोगे आंसर जो है पॉइंट टू दिया हुआ है ना मैंने, पॉइंट फाइव नहीं दिया हुआ है मैंने। मैंने यहां पर अगर आप देखोगे, बात करते हैं अपन जल्दी से एक बार इस क्वेश्चन का आंसर बताऊं। देखो यहां पर जो मैंने आपको दिया था वो पॉइंट, यहां से देखो इधर मैंने न्यूमेरिकल में जो आपको दिया था पिकअप करंट, relay का करंट, आई नोट करंट कितना दिया था, आई नोट करंट यहां पर जो है पॉइंट टू दिया था, अच्छा पॉइंट फाइव दिया था, नहीं पॉइंट टू है यहां पर, समझना, सॉरी पॉइंट टू करना है ना, पॉइंट टू के रेस्पेक्ट में कंपेयर कर रहा था मैं। ठीक है ठीक है ठीक है, पॉइंट टू करो यहां पर। चलिए जल्दी से बताओ क्या आंसर आ रहा है, बी ऑप्शन। देखो यहां पर बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर इसका आंसर क्या आएगा, बी ऑप्शन। देखो आपके पास में क्वेश्चन क्या बोला उसने, उसने बोला which of the following relay operates when current exceeds a preset value. ये जो प्रीसेट वैल्यू होती है ना, इसी को बोला जाता है पिकअप करंट। प्रीसेट जो वैल्यू होगी उसी को अपन बोलते हैं पिकअप करंट। ये बोल रहा है कि अगर आपका relay का जो करंट है अगर प्रीसेट वैल्यू से एक्सीड कर जाए तो उसको अपन क्या बोलते हैं। तो देखो अब मुझे पता है आप सभी लोग आंसर बोलोगे सर डिफरेंशियल relay, क्योंकि आपने पढ़ा है वो डिफरेंशियल relay तो पढ़ा है नहीं। अगर करंट के रेस्पेक्ट में अगर आप देख रहे हो तो उसको हम बोलते हैं ओवर करंट relay. ध्यान रखना, अगर आपका करंट जो है वो अगर हम जैसे मैं वोल्टेज के रेस्पेक्ट में बात करूं है ना, कि अगर आपका वोल्टेज प्रीसेट वैल्यू से ज्यादा हो जाए तो उसको अपन बोलते हैं ओवर वोल्टेज relay. अगर आपका करंट प्रीसेट वैल्यू से ज्यादा हो जाए तो उसको अपन बोलते हैं over current relay. Percentage differential relay, तो मैंने क्या बोला, ये भी करंट के रेस्पेक्ट में होगी, लेकिन ये एक स्मॉल फिजिकल स्पेस के लिए ऑपरेट होगी। इन जनरली बात करें इन जनरली अगर आपका करंट प्रीसेट वैल्यू से ज्यादा होगा तो उसके लिए जो relay ट्रिप सिग्नल करेगी वो ओवर करंट relay होगी, ध्यान रखना। तो यहां पर एग्जामिनर क्वेश्चन घुमा के पूछेगा, थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो जाओगे ना। हर relay का कॉन्सेप्ट यही होता है कि पिकअप, अगर relay का करंट पिकअप करंट से ज्यादा हुआ तो relay ट्रिप सिग्नल प्रोड्यूस करेगी। लेकिन यहां पर क्या है, उसने ये नहीं पूछा, उसने बोला कि अगर आप करंट एक्सीड कर रहा है तो वो ओवर करंट relay का कॉन्सेप्ट होगा। तो यहां पर ध्यान रखना आपका आंसर जो होगा वो क्या आएगा, वो आएगा ऑप्शन ए आएगा, ओवर करंट relay. ठीक है, आपका आंसर क्या आएगा, ओवर करंट relay जो है वो आपका आंसर आएगा। तो एग्जाम में ध्यान रखना कि एग्जामिनर किस टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है आपके पास में ना। चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें समझना, अगले क्वेश्चन पर अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन आपको कुछ ऐसा पूछा जाएगा। एक बार हम क्वेश्चन देख लेते हैं क्योंकि एग्जामिनर किस टाइप का क्वेश्चन हमें एग्जाम में पूछता है वो भी पता होना चाहिए। न्यूमेरिकल पोर्शन बहुत रेयरली पूछेगा तो आपको JE के अंदर, थ्योरेटिकल आपको पूछा जाएगा यहां से protection में से। आपसे पूछेगा MHO relay is used for protection of, महो relay किसके protection के लिए हम यूज करते हैं? तो जल्दी से बताओ क्या आंसर लगाओगे, महो relay को किसके protection के लिए यूज किया जाता है? आपको एग्जामिनर देगा लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के लिए या मीडियम ट्रांसमिशन लाइन के लिए या शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन के लिए या ऑल ऑफ अबव के लिए। तो देखो ये जो तीनों लाइन है ना आपके पास में, यहां पर तीन relay होती है। एक होती है impedance relay, impedance relay, impedance relay, और दूसरी आपके पास में क्या होगी, reactance relay, reactance relay, and third आपके पास में होगी यहां पर महो relay, महो relay, और उसी को अपन एक और नाम से बोल के चलते हैं एडमिटेंस relay. महो relay को ही क्या बोला जाता है, एडमिटेंस relay, एडमिटेंस relay. ये आपके पास में तीन टाइप की relay होती है। अब ध्यान रखना ये जो तीनों relay है ना, इसको अपन बोलते हैं डिस्टेंस relay. इन तीनों का नाम होता है डिस्टेंस relay, डिस्टेंस relay. तो इससे पहले अभी जो मैं आपको बता रहा था वो डिफरेंशियल relay था, वो डिस्टेंस relay नहीं था। तो यहां पर जो थ्योरेटिकल वर्ड होते हैं ना वो भी बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं कि डिस्टेंस relay की बात कर रहा है या डिफरेंशियल relay की बात कर रहा है या किसकी बात कर रहा है। तो डिस्टेंस relay की बात करेगा तब ये तीन relay होगी। अब उसने बोला है कि महो relay किसके protection के लिए यूज करते हैं, और आपको सभी को पता है कि जब मैंने आपको बताया था transmission line classification, transmission line को अपन तीन टाइप से क्लासिफाइड करते हैं, short transmission line, medium transmission line and long transmission line. ठीक है, short, medium and long transmission line. और ये जो तीन relay हैं, इन तीनों में से एक relay जो होगी वो शॉर्ट के लिए होगी, एक relay मीडियम के लिए होगी और एक relay आपके पास में क्या होगी, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के लिए होगी। क्योंकि मैंने आपको बोला था कि 80 किलोमीटर तक की लाइन को अपन क्या बोलते हैं, शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन। 80 से 200 वाली को अपन बोलते हैं मीडियम ट्रांसमिशन लाइन, और 200 से ग्रेटर वाली को अपन क्या बोल के चलते हैं, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन।
तो यहां से अगर हम बात करें डिस्टेंस relay के बारे में, अगर वो बात कर रहे हैं तो ध्यान रखना, अगर कभी पूछ लें तो आप आंसर क्या बोलोगे, इंपिडेंस relay जो हम यूज करते हैं वो हम यूज करते हैं किसके लिए, मीडियम ट्रांसमिशन लाइन के लिए, मीडियम ट्रांसमिशन लाइन के लिए। रिएक्टेंस relay जो हम यूज करते हैं वो यूज करते हैं हम शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन के लिए, और महो relay यूज किया जाता है किसके लिए, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के लिए। तो अगर आपको एग्जामिनर यहां पर क्वेश्चन पूछेगा ना कि महो relay किसके protection के लिए यूज करते हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, महो relay का आंसर होगा आपके पास में लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन, यानी आंसर आएगा ऑप्शन ए। क्या आंसर होगा आपके पास में, ऑप्शन ए। आ, कुमार बोल रहे हो सर अशोका बैच बी में नॉन टेक कब से स्टार्ट होगा? बेटा एक बार आप प्लानर आपको दिया हुआ है पूरा, प्लानर में जाकर आप चेक कीजिए, वहां पर आपको पूरी डेट मेंशन होगी कि कब से स्टार्ट होने वाला है नॉन टेक। और अगर प्लानर नहीं देख पा रहे हो तो आप ओरिएंटेशन सेशन जाकर देख सकते हो यूट्यूब पर, वहां पर भी आपको पूरा दिखा दिया जाएगा कि आपके पास में नॉन टेक किस डेट से आपका स्टार्ट हो रहा है। सब कुछ हमने ओरिएंटेशन में बताया था, है ना। तो एक बार आप वहां पर जाकर चेक कीजिए, आपको सब कुछ इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए अगर हम बात करें, ये क्लियर हो चुका होगा सभी को। चलिए नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन पर। चलिए जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। ये तो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं ऑलरेडी, तो सभी लोग मुझे पता है आंसर बता, रही, सही बताओगे एकदम करेक्ट। चलिए जल्दी से रिप्लाई करो, रंजन कुमार, मोहित, ऋषि, अंकित, विक्रम, क्या आंसर आएगा? चलिए जल्दी से फास्ट रिप्लाई करना है सभी लोगों को। आपसे बोला है relay using induction cup principle operates on. Induction cup principle पर जो relay आपके पास, relay जो इंडक्शन कप प्रिंसिपल यूज कर रही है वो किस पर काम करती है? ऑप्शन है only DC, only AC, either DC और एसी और नन ऑफ these. क्या आंसर आएगा? JE का वर्क क्या है बेटा? आपको पता है ना कि अपने पास Electrical Engineer हो, आपको पता है घर पर अगर लाइट वाइट आती है तो वो कहाँ से आती है? सबस्टेशन पे आती है ना। तो सबस्टेशन को ऑपरेट करवाने के लिए वहां पर एक जयन साहब बैठे होते हैं, नाम सुना है ना आपने कि जयन साहब आ गए, अपन नॉर्मली गांव में यही बोलते हैं, ठीक है। तो जयन बैठते हैं, वो उनका काम क्या होता है, सबस्टेशन पर जो है क्या क्या काम चल रहा है, किस तरीके से प्रोग्रेस चल रही है, वहां पर सब कुछ ध्यान रखना होता है ना। तो JE का काम, वर्क प्रोफाइल तो आप देख सकते हो। अमृत कुमार, JE का काम, हाँ, वही वही बता रहा हूं मैं कि जेईएन का काम क्या होता है कि जो सबस्टेशन पर जो भी काम हो रहे हैं वो सब उसके अंडर में होते हैं, उसकी देखरेख में होते हैं कि वहां कोई इक्विपमेंट आ रहा है, कोई सामान आ रहा है, कहाँ कनेक्शन देना है, कितना वायर लग रहा है, उसको सब कुछ मेंटेन करना है, किस तरीके से वो काम करेगा, वो सारा काम जेईएन का रहता है ना।
आ, कुमार अमुक बोल रहे हो सर आपका non tech portion weak, technical portion portion weak है। बेटा कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपका टेक्निकल पोर्शन वीक हो या कुछ भी हो, आपको पता है अभी क्लासेस चल रही है अशोका बैच बी में, मशीन चल रहा है, और चाहे आपका वीक भी होगा ना तो भी हर एक पॉइंट, छोटे छोटे पॉइंट को भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, है ना। तो आपका टेक्निकल जीरो से लेकर हीरो बनाने का काम वो हमारा है, वो आप टेंशन मतलब कोई दिक्कत नहीं है ना, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। हिंदी मीडियम क्लास दीजिए। प्रिंस कुमार, जो अशोका बैच ए चल रहा है वो उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ाया जा रहा है आपके पास में, उसमें हिंदी में भी आपको लिखाया जा रहा है और इंग्लिश में भी लिखाया जा रहा है ना, दोनों चीज़ें हैं आपके पास में। तो अशोका बैच ए जो है वो आप ज्वाइन कर सकते हो वहां पर। चलिए तो देखो यहां पर क्या आंसर आएगा, तो ध्यान रखना मैंने अभी आपको बोला था कि एक तो होती है इंडक्शन टाइप relay और दूसरी होती है अट्रैक्शन टाइप relay. तो देखो सबसे पहले मैंने आपको यही बोला था कि आपके पास में यहां पर दो टाइप की relay होती है, कौन कौन सी, इंडक्शन टाइप और अट्रैक्शन टाइप। अगर इंडक्शन टाइप relay हो वो इंडक्शन कप के प्रिंसिपल पे काम करती है तो वो ओनली काम करेगी किस पर, एसी पर ऑपरेट होगी। और अट्रैक्शन टाइप relay जो है वो एसी और डीसी दोनों पर ऑपरेट होती है, लेकिन वहां पर डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम आ जाती है, इसलिए उसको अपन रेयरली यूज करते हैं। तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा भी पूछता है कि डबलिंग इफेक्ट की प्रॉब्लम किस में होती है, तो आपका आंसर होगा अट्रैक्शन टाइप relay के अंदर। तो देखो इस क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा वो आपके पास में क्या रहेगा, इसका आंसर होगा आपके पास में ओनली एसी पर, है ना। Attraction type relay, induction type relay जो है वो ओनली एसी पर काम करती है। क्लियर? हाँ, वोल्टेज रीस्ट्रेन क्या होता है वहीं पर मैं आ रहा हूं बेटा, वहीं पर आ रहा हूं। अगला क्वेश्चन हो सकता है मे बी इसके आगे वाला क्वेश्चन उसी टाइप का होगा कि वोल्टेज रीस्ट्रेन, करंट रीस्ट्रेन, उसी की हम बात करेंगे यहां पर। चलिए जल्दी से बताओ क्या होगा आपके पास में इस क्वेश्चन का आंसर। आपसे बोला कि the relay used for protection of high voltage AC transmission line against power swing. यहां पर एक वर्ड दिया हुआ है पावर स्विंग। हाँ, हिंदी में नोट्स मिलेगा डेफिनेटली, प्रिंस जो है वो हिंदी में नोट्स मिलेगा आपको, उसमें हिंदी में भी लिखाया जाएगा और इंग्लिश में भी लिखाया जाएगा, तो दोनों में मिलेगा आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना। अशोका बैच ए के अंदर वो आप देख सकते हो, वो ज्वाइन कर सकते हो आप, है ना। चलिए जल्दी से बताओ, इनकी थ्योरी भी मैं आपको पढ़ाऊंगा डेफिनेटली। पहले अपन क्वेश्चन देख लेते हैं कि एक बार एक्चुअली तो आपको ये कॉन्फिडेंस तो आना चाहिए ना कि सर क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है, क्योंकि मैक्सिमम टाइम जब अपन पढ़ते हैं ना थ्योरी तो आपके मन में रहता है कि क्वेश्चन कैसा पूछता है। तो यहां पर आपको ये पता लग जाएगा क्वेश्चन कैसा पूछ रहा है। अब क्यों ऐसा हो रहा है वो मैं आपको बताने वाला हूं रीजन आगे कि ऐसा क्यों होगा आपके पास में।
तो चलिए जल्दी से बताओ, आपसे बोला कि पावर स्विंग जो है, ध्यान रखना, पावर स्विंग का मतलब क्या होता है, पावर में बहुत ज्यादा वेरिएशन, और पावर में बहुत ज्यादा वेरिएशन जो होता है वो हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन के केस में ही होता है ना। ध्यान रखना, जो लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन है, जैसे मान लो एक तो छोटी सी ट्रांसमिशन लाइन है शॉर्ट, एक है मीडियम, एक है लॉन्ग। तो बताओ सबसे ज्यादा पावर में वेरिएशन किसमें होगा? तो सबसे ज्यादा पावर में जो चेंज आएगा वो लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के लिए आएगा, क्योंकि मान लो यहां से 200 किलोमीटर दूर पावर सप्लाई करना है, अब यहां से 200 किलोमीटर की डिस्टेंस पर जो लोड होगा वो आपके पास में बहुत ज्यादा वेरी करेगा, तो पावर स्विंग बहुत ज्यादा आएगा। तो ध्यान रखना पावर स्विंग जो है सबसे ज्यादा होता है किसके अंदर, वो होता है आपके पास में लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में। तो ये ध्यान रखना, पावर स्विंग वाला ये वर्ड है मोस्टली किसमें होगा आपके पास में, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में होगा। और अभी मैंने आपको बोला कि लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन जो है उसके protection के लिए हम कौन सी relay यूज करते हैं, तो वो आपके पास में क्या रहेगा, महो relay हम यूज करते हैं। तो ये दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं किसके अंदर, protection में से पावर स्विंग वाला भी पूछेगा या शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन वाला पूछेगा। क्लियर? तो ये ध्यान रखना आपके पास में इसका आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन रहेगा। नेक्स्ट, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर और जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। देखते हैं इसका आंसर कौन सही देता है। आपसे बोला है कि how many relays are used to detect the interphase fault. आपसे बोला है कि कितनी relay जो है वो इंटरफेस फॉल्ट को यूज करने के लिए अपन यूज करते हैं थ्री फेज सिस्टम में ना। थ्री फेज सिस्टम में अगर मान लो कोई भी फॉल्ट आता है, ठीक है, तो फॉल्ट के protection के लिए हम कौन सी relay यूज करते, कितनी relay यूज करते हैं, जल्दी से बताओ। चलिए जल्दी से बताओ क्या आंसर आएगा। कोई बोल रहा है वन ऑप्शन, कोई बोलेगा टू, कोई बोलेगा थ्री और कोई बोलेगा सिक्स। तो समझना, पहली चीज आपको ये पता होना चाहिए कि यहां पर फॉल्ट की बात कर रहे हैं ना थ्री फेज सिस्टम के अंदर। तो देखो कल ध्यान रखना, कल की क्लास जो होने वाली, कल का सेशन में मैं आपको फॉल्ट से रिलेटेड चीजें बताने वाला हूं कि फॉल्ट में से क्या-क्या चीजें को आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं ना। फॉल्ट से रिलेटेड अपन क्वेश्चन करेंगे। बट यहां पर अगर हम बात करें इसके अंदर तो समझना, आपसे बोला है कि कितनी relay थ्री फेज सिस्टम है, तो ये हो गया आपके पास में थ्री फेज सिस्टम मैंने बना दिया। अब समझना, ये थ्री फेज ट्रांसमिशन लाइन है। अब ये थ्री फेज ट्रांसमिशन लाइन में अगर हम बात करें तो इसने बोला कि इंटरफेस फॉल्ट जो है, यानी कि किसी फेज में फेज में फॉल्ट आता है तो उसके लिए अपन कितने relay यूज करते हैं। तो यहां से अगर मान लो इन दोनों फेज के बीच में फॉल्ट आ गया, मान लो ये दोनों आपस में टच हो गए, अगर ये दोनों टच हो जाते हैं, ध्यान रखना, अगर ये दोनों फेज अगर टच होंगे, दो ट्रांसमिशन लाइन की बात कर रहा हूं, ट्रांसमिशन लाइन में अगर कोई भी फेज से फेज फॉल्ट आता है तो यहां पर हम एक relay यूज करते हैं जिसका नाम होता है ओवर करंट relay.
कहां पर? अगर आप इन दोनों फेज में फॉल्ट आ रहा है तो होगा क्या बताओ, ये वाली ओवर करंट relay यहां का सर्किट ब्रेकर ओपन कर देगी और ये फॉल्टी सेक्शन आपका रिमूव हो जाएगा। लेकिन मान लो अगर इन दोनों फेज में फॉल्ट आ गया तो बताओ क्या होगा। अगर इन दोनों फेज में फॉल्ट आया तो मुझे यहां पर एक और relay यूज करनी पड़ेगी, वो भी होगी एक और ओवर करंट relay. तो देखो इन दोनों फेज में अगर मान लो, अब समझना, अगर इन दोनों फेज में फॉल्ट आता है तो ये relay ऑपरेट हो जाएगी। अगर आपके पास इन दोनों फेज में फॉल्ट आता है दोनों relay ऑपरेट हो जाएगी। अगर आपके पास में इन दोनों में फॉल्ट आता है तो ये relay ऑपरेट हो जाएगी, यानी आपके पास में ट्रिप सिग्नल हो जाएगा। लेकिन मान लो अगर ऐसा पूछ ले एग्जामिनर कि आपके पास में एक फेज अगर ग्राउंड से टच हो गया, अब आप मुझे बताओ अगर ये वाला फेज ग्राउंड से टच हो गया तो ये दोनों relay तो ऑपरेट ही नहीं होगी ना, क्योंकि ये relay किसमें लगी हुई है, ये लगी हुई है आपके पास आर फेज और वाई फेज में। लेकिन मान लो फॉल्ट आ गया आपके पास में बी फेज के अंदर, तो अगर हम बात कर रहे हैं कोई फेज से ग्राउंड फॉल्ट अगर आ जाता है तो फेज से अगर ग्राउंड में कोई भी फॉल्ट आ जाता है तो अपन क्या काम करते हैं, यहां पर एक और हम relay यूज करते हैं। ध्यान रखना, यहां पर हम एक और relay हम यूज करते हैं। इस relay का नाम होता है आपके पास में अर्थ फॉल्ट relay. इसको अपन क्या बोलते हैं, अर्थ फॉल्ट relay. तो अर्थ फॉल्ट relay क्या काम करती है, अगर कोई भी, ध्यान रखना, अगर एक फेज अगर ग्राउंड के साथ में फॉल्ट कर रहा है तो उसके लिए हम यूज करते हैं अर्थ फॉल्ट relay. तो ध्यान रखना, अर्थ फॉल्ट relay फेज से ग्राउंड में ऑपरेट होती है और ओवर करंट relay फेज से फेज में फॉल्ट होती है। फेज से फेज में अगर फॉल्ट आ रहा है तो उसके लिए आपके पास में ऑपरेट होगी। यानी कि यहां से दो तीन तरीके के क्वेश्चन पूछते हैं ना। अच्छा, मेरा नेम मेरा नेम सुरेश कुमार है, ठीक है डियर प्रिंस। चलिए तो समझना, देखो यहां पर तीन क्वेश्चन आपको पूछेगा। एक तो पूछेगा किसी भी ट्रांसमिशन लाइन का कंप्लीट protection करना है, किसी भी ट्रांसमिशन लाइन का कंप्लीट protection करना है, कितनी relay चाहिए? आपका आंसर होगा तीन relay. तीन में से कौन सी होगी? दो ओवर करंट relay होगी और एक आपके पास में होगी अर्थ फॉल्ट relay. तो अगर आपको एग्जामिनर कभी क्वेश्चन पूछ ले किसी भी थ्री फेज ट्रांसमिशन लाइन के कंप्लीट protection के लिए कितनी relay चाहिए, तो तीन relay चाहिए। लेकिन उसने ऐसा नहीं बोला, उसने बोला कि आपके पास में how many relay are use to detect the interphase fault, यानी कि अगर आपके पास में दो फेज के बीच में फॉल्ट आता है ना तो उसके लिए कितनी relay चाहिए। तो आप मुझे बताओ टोटल मिला के दो फेज में फॉल्ट आता है, जिससे थ्री फेज सिस्टम है, ध्यान रखना जब थ्री फेज सिस्टम है और दो फेज में फॉल्ट आ रहा है तो किसी भी अगर मान लो कहीं पर भी फॉल्ट आता है तो दो relay तो कम से कम आपको चाहिए। लेकिन हाँ, अगर ग्राउंड से फॉल्ट और कंसिडर कर दो तो तीन relay चाहिए। ये चीज समझ में आ गया? चलिए जल्दी से रिप्लाई करो आपके पास में।
वंदे मातरम डियर, आप क्या बोल रहे हो सर एज 29 हो चुकी है फिर भी सिलेक्शन नहीं हो रहा है। बेटा सिलेक्शन देखो डिपेंड करता है कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है ना, आप जो तैयारी कितनी अच्छे से आप कर रहे हो, आपको जो कितना नॉलेज है उसके ऊपर सिलेक्शन डिपेंड करता है। अगर मान लो हो सकता है अगर आप किस सब्जेक्ट में वीक हो और फिर अगर एग्जाम अटेम्प्ट कर रहे होंगे या दे रहे होंगे तो फिर सिलेक्शन होने के कम चांसेस रहते हैं, क्योंकि आजकल आपके JE का जो लेवल रहता है ना वो भी काफी अच्छे लेवल का आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो थोड़ा सा आपके पास में जो नॉलेज है वो बढ़ाना पड़ेगा। जब नॉलेज आपका बढ़ जाएगा तो डेफिनेटली आपके पास में एग्जाम जो है आपका निकल जाएगा। और देखो अगर मोटिवेशन की बात करो, मैं मोटिवेशन वैसे क्लास में खूब कर देता हूँ, लेकिन अगर मेरे मोटिवेशन से देखो आप क्या होगा, अभी आप मोटिवेट रहोगे ना, जब तक मेरी क्लास चलेगी तब तक आप मोटिवेट रहोगे, लेकिन जैसे ही आप यहाँ से क्लास से बाहर निकलोगे, सभी के अपने अपने मोटिवेशन है। किसी का मोटिवेशन है मूवी देखने जाना है, किसी का मोटिवेशन है दोस्त के बर्थडे पार्टी में जाना है, किसी का मोटिवेशन है शादी में जाना है, किसी का मोटिवेशन कहीं घूमने जाना है, किसी का मोटिवेशन है क्रिकेट खेलने जाना है। सभी के अपने अपने मोटिवेशन है ना। मैं कितना ही मोटिवेट कर दूं, मेरा मोटिवेशन इस क्लास के अंदर रहता है। आफ्टर क्लास जो है सभी के अपने अपने मोटिवेशन आते हैं। ध्यान रखना, जिस दिन आप सेल्फ मोटिवेट हो गए ना, खुद मोटिवेट हो गए, खुद को ये पता है कि मुझे काम करना है, जी जान लगा दोगे ना, आपका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता है ना। तो खुद ही ना आप अपने आप को वैसे पूछो कि अगर मान लो अगर नहीं पढ़ेगा, जब भी नहीं पढ़ने का मन करे ना, तो अपने आप से एक ही बात करनी है, अगर नहीं पढ़ना है तो बता क्या करेगा। एक ही बात करनी है, अगर ना पढ़ने का मन करे तो आपको अपने आप से क्वेश्चन पूछना है, चल ठीक है नहीं पढ़ना है कोई दिक्कत नहीं, नहीं पढ़ना है तो आगे क्या करेगा। तो मैं बोल रहा हूं कि आपके पास में कोई जवाब नहीं होगा कि क्या करेगा। ठीक है, आपका मन बोलेगा ठीक है काम कर लेते हैं, पढ़ी रहते हैं फिर। समझ में आ रहा है? बस प्रैक्टिस करो और कुछ नहीं है आपके पास में, वो चीज है ना। स्पीड कैसे बढ़ाएं? देखो स्पीड जितने नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा करोगे ना उससे ही आपकी स्पीड बढ़ेगी। और कॉन्सेप्ट जो है या फॉर्मूले जो है बार बार उनको रिवाइज करो। जितना ज्यादा से ज्यादा आप फॉर्मूलों को रिवाइज करोगे बार बार, उतनी ही आपकी स्पीड बढ़ेगी, उतना ही आपके पास में परफेक्शन आएगा और उतना ही आपके पास में कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। सारी चीजें यही है ना। तो कॉन्फिडेंस का खेल वही है कि अगर आप क्वेश्चन कर रहे हो सही आंसर आ रहा है कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, नहीं आ रहा है कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा। तो हर एक चीज में मेन कॉन्फिडेंस का ही खेल होता है। अपने आप को बूस्ट करो, अपने आप को एनर्जेटिक बनाओ, डेफिनेटली जो है आपका सिलेक्शन जरूर होगा। क्लियर दोस्त? चलिए तो अपन बात करते हैं नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं। जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। अब ये क्वेश्चन आगे देखो, आप में से किसी ने बोला था सर ये करंट रीस्ट्रेन वोल्टेज रीस्ट्रेन उसका मीनिंग क्या है। तो पहले किसी को अगर इसका आंसर पता है तो बताओ, फिर मैं आपको बताता हूं कि ये कैसे देखा जाता है कि current restrain over current relay है या वोल्टेज रीस्ट्रेन डायरेक्शनल relay है या करंट रीस्ट्रेन डायरेक्शनल relay है या वोल्टेज रीस्ट्रेन करंट relay है। ये अगर आपको एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ ले इस टाइप के तो क्या आंसर होगा। चलिए एक बार जल्दी से रिप्लाई करो क्या आंसर आएगा आपके पास में, कि अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो क्या आंसर आप बताओगे।
चलिए जल्दी से रिप्लाई करो, क्या आंसर आएगा? ऋषि का आंसर आ रहा है sir option C. Option C मतलब करंट रीस्ट्रेन डायरेक्शनल relay. और अंकित का आंसर आ रहा है आपके पास में ऑप्शन बी आ रहा है वोल्टेज रीस्ट्रेन डायरेक्शनल relay. तो देखो यहां पर बहुत सारों को कंफ्यूजन होता है ना कि करंट रीस्ट्रेन है या वोल्टेज रीस्ट्रेन है। तो मैं यहां पर आपको एक तरीका बताता हूं, कभी नहीं भूलोगे कि करंट रीस्ट्रेन है या वोल्टेज रीस्ट्रेन है, आंसर आप कभी नहीं भूलने वाले हो। तो ध्यान रखना क्या होगा आपके पास में, किस तरीके से आप इसका आंसर देखोगे। तो आप एक इक्वेशन याद रखो, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क की इक्वेशन होती है वो होती है आपके पास में K one into I square plus K two into V square plus K three into V I cos of theta minus tau and minus K four, क्योंकि बहुत बार एग्जाम में इस इक्वेशन से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसी को अपन बोलते हैं यूनिवर्सल टॉर्क इक्वेशन। क्या होगा आपके पास में? Universal torque equation, universal torque equation. और ध्यान रखना इसी यूनिवर्सल टॉर्क इक्वेशन के रेस्पेक्ट में ही अपन क्या बताते हैं, इंपिडेंस relay है, रिएक्टेंस relay है या महो relay है, जो मैंने अभी आपको नाम लिखाए थे ना। तो देखो यहां पर अगर हम बात करें डिस्टेंस relay की, हम बात कर रहे हैं यहां पर किसकी बात करने जा रहे हैं, डिस्टेंस relay की। तो समझना यहां पर ये यूनिवर्सल टॉर्क इक्वेशन जो है वो आप याद रखो। अब देखो यहां पर सभी को देखो समझना बहुत सिंपल लैंग्वेज में, इंपिडेंस सभी को पता है। यहां पर तीन टाइप की relay होगी, कौन कौन सी? एक होगी इंपिडेंस relay. तो देखो इंपिडेंस अगर मैं बात करूं तो इंपिडेंस जो होता है वो मुझे पता है जेड होता है, और जेड को मैं लिखता हूं वी बाय आई। अगर मैं बात करूं एडमिटेंस की, तो एडमिटेंस जो होता है वो आपके पास में क्या होगा, तो एडमिटेंस होगा Y और वो होगा I divide by V। और अगर हम बात करते हैं रिएक्टेंस, तो रिएक्टेंस जो होगा वो आपके पास में क्या होगा, तो यहां पर आपके पास में आ जाएगा। अगर हम बात करें यहां पर तो देखो साइन थीटा क्या होता है, पावर ट्रायंगल से है ना, ये आर है, ये एक्स है और ये जेड है, आर एक्स और जेड। और यहां पर एंगल थीटा है तो आपको पता है साइन थीटा क्या लिखते हो, साइन थीटा होगा आपके पास हाइट डिवाइड बाय बेस, यानी कि एक्स बाई जेड, जेड को उधर मल्टीप्लाई कर लो तो रिएक्टेंस आता है जेड साइन थीटा। ये तीन चीजें अगर आप याद है ना, आप सभी के आंसर आप बता सकते हो कि अच्छा इंपिडेंस मुझे अगर बनाना है, ध्यान रखना इंपिडेंस relay अगर मुझे बनानी है तो मुझे वोल्टेज डिवाइड बाय करंट करना पड़ेगा ना। चलिए तो देखो यहां पर मैंने क्या बोला, इंपिडेंस अगर हम बात करें तो इंपिडेंस क्या होता है, V divide by I होता है।
एडमिटेंस होता है आई बाई वी होता है, रिएक्टेंस एक्स जो होगा वो जेड साइन थीटा होता है। ये तीनों फॉर्मूले अगर आपको याद है, अब इन तीनों फॉर्मूलों को आप इस इक्वेशन में अप्लाई कर लो, आपका आंसर हो जाएगा। आपको जब इंपिडेंस बनाना है ना तो V और I चाहिए, ध्यान रखना V और I चाहिए। तो इसमें क्या होता है अपने पास में, जब हम इंपिडेंस relay बनाते हैं, मैं यहां पर वन बाय वन सभी relay के लिए पॉइंट लिख देता हूं कि यहां पर पहले हम बात कर रहे हैं इंपिडेंस relay की। क्या होगा आपके पास में इंपिडेंस relay के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इंपिडेंस relay क्या होगी समझना। इंपिडेंस relay जो है वो होगी आपके पास में कि आपको डिफ्लेक्टिंग टॉर्क की इक्वेशन मैंने क्या लिखा है, टीडी जो है वो है K one into I square plus K two into V square plus K three into V I cos of theta minus tau minus K four. तो देखो ये इक्वेशन है। अब मुझे सिर्फ वी और आई चाहिए यहां पर ओनली। तो वी और आई अगर आपको चाहिए तो हम यहां पर क्या बोलते हैं कि इंपेडेंस relay में K1 तो पॉजिटिव रहता है, K2 आपके पास में नेगेटिव होता है, और ध्यान रखना ये सारी चीजें स्टैंडर्ड है। K3 को अपन जीरो मानते हैं और K4 को भी हम नेग्लेक्ट कर लेते हैं। यहां पर एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन पूछता है, ध्यान रखना कि इंपेडेंस relay के लिए K1, K2, K3 और K4 की वैल्यू क्या होती है। ये भी क्वेश्चन आपको एग्जामिनर ने पूछे हुए हैं ना कि इंपेडेंस relay के लिए K1, K2, K3 और K4 की वैल्यू क्या होगी। तो K1 पॉजिटिव रहता है, K2 नेगेटिव होता है, K3 जीरो होता है और K4 नेग्लेक्ट होता है। मतलब ये जीरो कर दो और इसको नेग्लेक्ट कर दो। अगर ये हो गया, ये K2 को आप नेगेटिव कर दो तो देखो यहां पर डिफ्लेक्टिंग टॉर्क कितना हो जाएगा, वो K1 into आई स्क्वायर और minus K2 into V square आपके पास में ये होगा डिफ्लेक्टिंग टॉर्क किसके लिए, इंपिडेंस relay के लिए। तो ध्यान रखना अगर इंपिडेंस relay में अगर हम बात करें तो ये है K1 into I square minus K2 into V square. अब इंपिडेंस relay में जब हम बात करते हैं, मैं नेगेटिव किसको किया बताऊं, वोल्टेज को नेगेटिव किया। तो जिस पार्ट को हम नेगेटिव करते हैं ना उसके पीछे लगा देते हैं रीस्ट्रेन, ठीक है। वोल्टेज को अगर मैं नेगेटिव किया है तो अपन क्या बोलेंगे, वोल्टेज रीस्ट्रेन। और कौन सा कंपोनेंट बचा हुआ है करंट का, तो हम बोलेंगे ओवर करंट relay. तो यहां पर आपके पास में क्या होगा, voltage restraint, voltage restraint over current relay, voltage restraint over current relay. तो अगर कभी भी अगर आपको एग्जामिनर पूछे कि बताओ इंपेडेंस relay जो है इसका एक और नाम क्या होगा, तो आप यहां पर बोलोगे voltage restraint over current relay. Clear? जल्दी से बताओ ये पॉइंट सभी को क्लियर है? <coughs> जल्दी से बताओ ये पॉइंट सभी को क्लियर? प्रिंस कुमार एक बार आप जो अशोका बेच ए है एक बार आप उसका जाओ, आप चेक करो, वहां पर सारी जो है इंफॉर्मेशन आपको सारी प्रोवाइड करा रखी है। आप सभी उन उन इंफॉर्मेशन के थ्रू आपको सारा मिल जाएगा। वहां हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ाया जा रहा है, आपको डेमो लेक्चर भी दे रखे हैं, आप डेमो लेक्चर भी वहां पर चेक कर सकते हो। क्लियर? तो एक बार वहां जाके चेक करो, आपको सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो देखो ये आपके पास में होगा voltage restraint over current relay, लेकिन तो इंपिडेंस relay का नाम है, रिएक्टेंस का नहीं है। जब हम रिएक्टेंस relay की बात करते हैं ना, तो जब हम रिएक्टेंस relay की बात करते हैं तो दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा आपके पास में रिएक्टेंस relay के बारे में, रिएक्टेंस relay के बारे में। तो देखो रिएक्टेंस relay जो होगा वो आपके पास में यहां पर क्या होगा, तो टीडी जो होता है वो K1 one into I square होता है, plus K2 two into V square होता है, प्लस K3 इंटू होता है V I cos of theta minus tau, theta minus tau और माइनस के फोर होता है। तो देखो मैंने बोला रिएक्टेंस होता है वो जेड साइन थीटा होता है, मतलब रिएक्टेंस में मुझे एंगल वाला पार्ट चाहिए, ठीक है। तो एंगल वाला पार्ट चाहिए तो उसको रखने के लिए हम यहां पर क्या बोलते हैं कि इस रिएक्टेंस relay में K1 पॉजिटिव होता है, यहां पर K2 जीरो होता है, और इस बार नेगेटिव कौन होता है, तो K3 नेगेटिव होता है। अगर आपको ये पता है ना कि इस बार नेगेटिव कौन हुआ बताओ, तो ये जो कंपोनेंट है एंगल जब आता है तो हम बात करते हैं डायरेक्शन की, है ना। ये होता है ओवर करंट कंपोनेंट, ये होता है ओवर वोल्टेज कंपोनेंट, और ये होता है आपके पास में डायरेक्शनल कंपोनेंट, है ना। तो ये हमारे पास में क्या होगा, ये कंपोनेंट जो है इसको हम बोलते हैं डायरेक्शनल कंपोनेंट, डायरेक्शनल कंपोनेंट। तो समझना डायरेक्शनल कंपोनेंट प्रेजेंट होगा, वोल्टेज वाला जीरो होगा, तो बताओ किसको नेगेटिव किया मैंने, डायरेक्शन को नेगेटिव किया। तो डायरेक्शन के पीछे क्या लगाओगे, रीस्ट्रेंट, और कौन सा कंपोनेंट बचा हुआ है जो पॉजिटिव वाला है, ओवर करंट। तो इसका एक और नाम क्या होगा, directional restraint, directional restraint, directional restraint over current relay, directional restraint over current relay. ये आपके पास में नाम होगा किसका बताओ, ये होगा रिएक्टेंस relay का एक और नाम। तो अगर आपको कभी एग्जामिनर ये पूछ ले कि बताओ रिएक्टेंस relay का एक और नाम क्या है, तो आपका आंसर होगा directional restraint over current relay. Clear? Objective question कैसा आएगा डियर आरजी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की ही बात कर रहा हूं मैं। यहां पर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन है, उसकी बात कर रहे हैं मोहो relay की, है ना। तो मोहो relay की अपन बात कर रहे हैं। तो देखो पहला मैंने क्या बोला, पहले वाले में यहां पर जो नाम है वो किसका है, वो है वोल्टेज रीस्ट्रेन। अगले वाले में क्या है, डायरेक्शनल रीस्ट्रेन। अब यहां पर जो आपके पास में है लास्ट इंपिडेंस वाला, तो समझना ये जो आपके पास में इंपिडेंस है यानी मोहो relay है, महो relay के केस में क्या नेगेटिव होता है, तो मैं आपको यही बताता हूं कि महो relay में आपके पास में वोल्टेज को नेगेटिव करते हैं। वोल्टेज ये जो K2 है वो K2 नेगेटिव होता है और K3 आपके पास में जो है वो होता है पॉजिटिव। यहां पर K1 जीरो होता है, ध्यान रखना ये K1 जो है वो जीरो रहता है किस केस में, महो relay के केस में। तो महो relay में अगर हम बात करें तो कौन आपके पास में नेगेटिव है, तो महो relay के केस में K2 जो है वो नेगेटिव है और K3 पॉजिटिव है। K2 अगर नेगेटिव है तो K2 को नेगेटिव कर रहे हो मतलब वोल्टेज को नेगेटिव कर रहे हो, तो वोल्टेज के पीछे लगा दो रीस्ट्रेन। क्या बोला मैंने, वोल्टेज रीस्ट्रेन लगेगा, रीस्ट्रेंट। और कौन सा कंपोनेंट बचा हुआ है, K3 वाला पॉजिटिव है, यानी कि डायरेक्शन बचा हुआ है, यानी क्या होगा आपके पास में डायरेक्शन relay, डायरेक्शन relay. तो ये कॉन्सेप्ट होता है कि आपको नाम देना है इन relay का। तो अब देखो यहां पर वोल्टेज रीस्ट्रेन डायरेक्शन relay कहां पर है, तो आपका आंसर है बी ऑप्शन। कौन सा आंसर होगा, बी ऑप्शन। चलिए एक तो एक बार जल्दी से बताओ, सभी लोगों को यह समझ में आ गया कि किस तरीके से आप इनके दूसरे नाम जो अभी तक रटते आए थे वो आप रिप्लाई देखो, अगर कभी एग्जाम में मिल जाता है तो इस तरीके से आप आंसर दे पाओगे ना। एक बार जल्दी से रिप्लाई कर लो, सभी को ये क्लियर है। Bittu Kumar, RG, Vijay, Prince, clear. तो ये सारी चीजें आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट होगी। और ध्यान रखना, मैं आपको बता चुका हूं कि महो relay किसके लिए ऑपरेट होती है, तो mho relay long transmission line के लिए ऑपरेट होती है। अगर हम बात करें इंपेडेंस relay तो मीडियम ट्रांसमिशन लाइन के लिए ऑपरेट होती है, और रिएक्टेंस relay है वो शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन के लिए ऑपरेट होती है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद में अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन है न्यूमेरिकल पोर्शन है ना। तो जल्दी से बताओ, अगर किसी को इसका फॉर्मूला पता है तो आप बता सकते हो, नहीं फॉर्मूला पता है तो मैं अभी आपको एक्सप्लेन करूंगा कि यहां पर किस किस टाइप का न्यूमेरिकल आपको पूछा जा सकता है। चलिए जल्दी से बताओ क्या आंसर आएगा। आपको पूछा हुआ है यहां पर पीएसएम, और मुझे पता है कि प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर का फॉर्मूला सभी को पता होगा, इसको शॉर्ट में अपन लिखते हैं पीएसएम। पीएसएम यानी क्या होगा, प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर। क्या आंसर आएगा, पीएसएम। आपसे बोला भाई यहां पर relay is connected to 400 by 5 ampere current transformer. तो देखो करंट ट्रांसफार्मर में मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था, ये जो चीज दे रखी होती है उसको हम बोलते हैं सीटी रेशियो। तो यहां पर आपको क्वेश्चन में गिवन है सीटी रेशियो के बारे में। सीटी रेशियो जो है वो गिवन है, वो कितना है 400 डिवाइड बाय 5। तो सीटी रेशियो आपको दे रखा है 400 बाय 5 पे। नेक्स्ट उसने बोल रखा है ये जो 150% दे रखा है ना, इसको अपन बोलते हैं परसेंटेज सेटिंग। तो ये आपको दे रखा है परसेंटेज सेटिंग। अगर अपन बात करें percentage setting of PSB, PSB होता है प्लग सेटिंग बोर्ड।
वो आपको दे रखा है 150 परसेंट है, तो इसको आप लिख सकते हो 1.5। नेक्स्ट, अब आपसे पूछा है कि प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर क्या होगा। चलिए, अगर हम प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर की बात करें ना, तो एग्जामिनर अगर आपको कभी भी प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर के बारे में पूछे तो सुनना, आपको क्या करना है, यहां पर और भी बहुत सारी चीजें पूछ सकता है। हो सकता है आपको एग्जामिनर पूछ ले बताओ पिकअप करंट कितना होगा, तो ध्यान रखना अगर पिकअप करंट अगर कभी पूछता है एग्जामिनर तो सर पिकअप करंट कैसे पूछ बताएंगे, क्योंकि यहां पर चार टाइप के न्यूमेरिकल बनते हैं। मैं इसी न्यूमेरिकल में चारों चीजें बता रहा हूं कि एग्जामिनर आपको यहां पर चार टाइप के न्यूमेरिकल पूछ सकता है। क्या क्या पूछेगा, पहला तो आपके सामने यही पूछा हुआ है, दूसरा पूछ लेगा बताओ पिकअप करंट कितना होगा। तो देखो पिकअप करंट कैसे निकालते हैं समझना। मैंने आपको क्या बोला था, relay एक सेंसिंग एलिमेंट होती है जो फॉल्ट को सेंस करती है और किसको इंफॉर्मेशन देती है, सर्किट ब्रेकर को। ये मैंने आपको बोला था स्टार्टिंग के अंदर। तो यहां से अगर हम बात करें, ये ट्रांसमिशन लाइन है, यहां पर ये आपके पास में क्या है, ये करंट ट्रांसफार्मर है। अब ये ध्यान रखना, आपकी जो relay होती है ना, वो relay हमेशा करंट ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग पर लगती है। ये आर क्या है, तो ये आर है हमारे पास में relay. तो ध्यान रखना आपकी relay जो है हमेशा करंट ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी साइड में लगती है। तो क्या होगा आपके पास में, ये है करंट ट्रांसफार्मर है ना, सीटी। तो इसका मतलब क्या होगा, आपके पास में अगर पिकअप करंट निकालना है ना, तो पिकअप करंट मतलब कहां पर, तो पिकअप करंट relay में जो करंट जाएगा वो सेकेंडरी साइड का करंट जाएगा। लेकिन ध्यान रखना पिकअप करंट जो है वो होता है percentage setting into secondary current. क्या बोला मैंने, अगर आपको कभी भी पिकअप करंट पूछेगा आईपीके, तो वो होता है परसेंटेज सेटिंग इनटू सीटी का जो होगा आपके पास में सेकेंडरी करंट है वो आपको लेके चलना है, सीटी सेकेंडरी करंट। ये होता है आपके पास में पिकअप करंट निकालने का फॉर्मूला। तो देखो आप बोलोगे कि सर ये सीटी के सेकेंडरी करंट को परसेंटेज सेटिंग से मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है। तो देखो यहां पर जो एक relay है ना, एक relay को मैं डिफरेंट डिफरेंट स्पेस के लिए मैं ऑपरेट करवाता हूं। मान लो मेरे पास एक relay है जिसको मैंने 80 किलोमीटर के लिए protection के लिए यूज किया है, उसी relay को मैं 100 किलोमीटर protection के लिए भी यूज कर सकता हूं, उसी relay को मैं 200 किलोमीटर protection के लिए भी यूज कर सकता हूं। तो एक ही relay को अलग अलग लेंथ के protection के लिए यूज करने के लिए हम क्या करते हैं, एक परसेंटेज सेटिंग मतलब प्लग सेटिंग बोर्ड हम यूज करते हैं। तो यहां पर आप क्या करोगे, तो यहां पर आपके पास में क्या करना होगा, सीटी का जो सेकेंडरी करंट है उसको बस आप परसेंटेज सेटिंग से मल्टीप्लाई कर लो। तो परसेंटेज सेटिंग कितनी है, 150 परसेंट है, और सीटी का सेकेंडरी करंट कितना है, तो ये 5 एम्पियर है। तो यहां से आप मल्टीप्लाई कर लो 1.5 को, अगर आप 5 एम्पियर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आंसर आ जाएगा 7.5 एम्पियर। ये तो आपके पास में क्या है बताओ, ये है पिकअप करंट। तो एक न्यूमेरिकल तो आपके पास में होगा, है ना।
चलिए, तो आपके पास में आंसर क्या होगा, एक तो होगा 7.5 एम्पियर करंट जो होगा वो आपके पास में होगा पिकअप करंट। क्लियर? हाँ, percentage setting into CT secondary current, Bittu Kumar एकदम सही आंसर है। चलिए कृष्णा सर भी जुड़ चुके हैं आप सभी लोग के साथ में, तो भाई जल्दी से जल्दी शेयर करो सभी लोग अपने दोस्तों को, क्योंकि यहां पर ध्यान रखना हर एक क्वेश्चन के साथ में ऐसा नहीं कि एक ही क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, एक क्वेश्चन के साथ में अपन 8 से 10 क्वेश्चन जो है वो भी हम सॉल्व कर रहे हैं ना। तो यहां पर एक क्वेश्चन तो ये बन सकता है। अब पूछेगा बताओ प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर क्या होगा, तो ध्यान रखना अगर आपको कभी भी पीएसएम के बारे में पूछ लिया जाए, प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर है ना, तो पीएसएम के बारे में अगर कभी पूछेगा एग्जामिनर तो पीएसएम कैसे निकालोगे, तो पीएसएम होता है आपके पास में fault current divide by pickup current into CT ratio. ये होता है आपके पास में प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर का फॉर्मूला। ध्यान रखना क्या बोला मैंने, आईएफ जो है वो है आपके पास में फॉल्ट करंट है, फॉल्ट करंट, फॉल्ट करंट और डिवाइड बाय क्या होगा pickup current into CT ratio जो है वो होगा आपका पीएसएम। तो देखो फॉल्ट करंट कितना है, अब आप न्यूमेरिकल में देख सकते हो। इस न्यूमेरिकल में फॉल्ट करंट उसने दिया था, प्राइमरी फॉल्ट करंट जो है देखो उसने दे रखा है कितना है 2400 है। पिकअप करंट मैंने निकाल लिया है यहां पर, और सीटी रेशियो आपको दे रखा है उसने क्वेश्चन में। तो यहां से आप क्या करोगे, तो यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर देखो फॉल्ट करंट है 2400, पिकअप करंट जो है वो कितना है 1.5 को मैंने 5 से मल्टीप्लाई किया था, और सीटी रेशियो कितना है, तो सीटी रेशियो है 400 डिवाइड बाई 5। तो देखो 5 एम्पियर से 5 एम्पियर कैंसिल हो गया, 1.5 को जब 400 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 600, तो 2400 डिवाइड बाय 600, तो बताओ क्या आंसर आएगा आपके पास में 4। तो यहां पर पीएसएम आपके पास में आएगा 4। तो ये होगा आपके पास में पीएसएम निकालने का फॉर्मूला। तो ध्यान रखना अगर कभी भी, अगर कभी भी एग्जामिनर अगर आपको पीएसएम के बारे में पूछता है तो पीएसएम आप यहां से निकालोगे इस प्रोसेस से, और उसका आंसर आएगा आपके पास में 4m। तो जल्दी से बताओ ये क्लियर है सभी को? वैसे आप में से आंसर दिया था किसने, ऋषि ने आंसर दिया था 4। हाँ 4 आंसर एकदम करेक्ट है। तो अगर कभी भी एग्जामिनर अगर आपको यहां पर क्वेश्चन पूछा जाए ना, तो आप इस तरीके से पीएसएम की वैल्यू निकालोगे। क्लियर? चलिए अब देखो ऐसा नहीं, जरूरी नहीं कि ये पीएसएम ही पूछेगा। अब एग्जामिनर यहां पर दो न्यूमेरिकल हो गए, थर्ड न्यूमेरिकल पूछेगा time of operation of relay. आपको एग्जामिनर यहां पर बोल देगा कि बताओ इस relay को ऑपरेट होने के लिए कितना टाइम लगेगा। तो थर्ड न्यूमेरिकल अगर आपको ऐसा पूछ लें, थर्ड न्यूमेरिकल क्या पूछेगा, time of operation of relay, time of operation. वैसे आपके JE एग्जाम में अभी तक यहीं तक क्वेश्चन पूछा हुआ है पीएसएम तक, लेकिन आने वाले टाइम में बहुत जल्दी आपको टाइम ऑफ ऑपरेशन वाला न्यूमेरिकल भी मिलेगा आपके पास में ना।
चलिए निकाल लिया था, आ, विक्रम कुमार ने भी निकाला था इससे पहले, बहुत सही। Time of operation of relay अगर आपको कभी पूछे तो देखो इसी क्वेश्चन में वो क्या करेगा, ये जो न्यूमेरिकल है इसी न्यूमेरिकल में बस वो आपसे एक्स्ट्रा और पूछ लेगा कि time of operation of relay कितना है, और उसके लिए आपको कुछ चीजें और दे देगा, एड ऑन इसमें और कर देगा। क्या क्या दे देगा, एक आपको देगा time of operation of relay निकालना अगर कभी भी, ध्यान रखना, अगर time of operation of relay मान लो टीपी में लिख रहा हूं तो टीपी जो होगा वो होगा आपके पास में एक तो होगा टीएमएस, टीएमएस होता है टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग, पीएसएम होता है प्लग मल्टीप्लायर सेटिंग, यहां पर क्या होगा टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग होगा, और टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग को इनटू आप मल्टीप्लाई करोगे, यहां पर एक बड़ी सी मैं लाइन लिख रहा हूं, उसका मतलब क्या है वो मैं आपको समझाऊंगा। टाइम ऑफ या time calculated from, time calculated from IDMT graph, IDMT graph और टेबल, आईडीएमटी ग्राफ और table corresponding to, corresponding to PSM, corresponding to PSM. तो ध्यान रखना यहां पर अगर कभी भी time of operation of relay पूछे ना तो आप ये फॉर्मूला यूज करोगे। अब आप बोलोगे सर इस सभी का मतलब क्या है, तो देखो इससे पीछे वाला जो न्यूमेरिकल है वो आपको दे देगा, क्या देगा आपके पास में, वो गिवन आपको देगा, टीएमएस आपको दे देगा, बोलेगा relay का जो टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग है वो पॉइंट वन है। सुनना, relay का टाइम मल्टीप्लायर सेटिंग आपको दे देगा उसी क्वेश्चन में, और एक और आपको क्या देगा यहां पर क्वेश्चन के अंदर, वो एक आपको टेबल देगा और उस टेबल में आपको यहां पर कुछ एंट्री जो है वो फिल करके दे देगा। इस टेबल के अंदर क्या क्या फिल करेगा तो समझना, वो आपको इस टेबल में फिल करके क्या देगा, वो आपको यहां पर देगा इस क्वेश्चन में, तो समझना वो यहां पर देगा आपको पीएसएम देगा और यहां पर देगा टाइम, यहां पर आपके पास में इधर दे देगा टू सिक्स सेकेंड, यहां पर देगा फोर, यहां पर आपके पास फोर सेकेंड, ये टाइम जो है वो सेकेंड में देगा, यहां पर होगा सिक्स, यहां पर होगा एट और टेन दे देगा आपके पास में ना। ऐसा क्वेश्चन बनाएगा है ना, एक टेबल भी देगा आपके पास में ना। हाँ बिट्टू कुमार एकदम सही है कि अगर आपके पास में जो है देखो यहां पर आईडीएमटी की फुल फॉर्म इनवर्स डेफि, हाँ एकदम सही बात है। विक्रम कुमार बोल रहे सर आईडीएमटी की फुल फॉर्म, बहुत बार आपको एग्जाम में आईडीएमटी की फुल फॉर्म ही पूछ ली जाती है, एकदम करेक्ट है। आईडीएमटी की फुल फॉर्म होती है inverse definite minimum time relay. क्या होगा आपके पास में आईडीएमटी की फुल फॉर्म है, वो भी याद रखना, आपको बहुत बार एग्जामिनर आईडीएमटी की फुल फॉर्म ही पूछ लेता है। आईडीएमटी का मतलब होगा inverse, inverse definite, inverse definite minimum minimum time lag relay, inverse definite minimum time lag relay, ये याद रखना आईडीएमटी की फुल फॉर्म होती है ना। तो सुनना, अब इसने क्या बोला क्वेश्चन के अंदर, अगर मान लो यही जो इससे पहले वाला जो क्वेश्चन होता, अब ध्यान रखना समझना, यहां पर ये न्यूमेरिकल बहुत अच्छा है और अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा ना, बहुत ही रेयर केस में, मतलब बहुत कम स्टूडेंट जो इस क्वेश्चन को करके आ पाएंगे, क्योंकि JE में सभी लोग न्यूमेरिकल से ही डरते हैं, बट बहुत ईजी है। ये लैंग्वेज तो होगी होगी, ध्यान रखना ये सारी लैंग्वेज होगी। एडोन साथ में क्या होगा, एक टीएमएस होगा और एक टेबल होगी, और वो मैंने आपको यहां पर दिया है, ये मैंने आपको दे दिया, ये टीएमएस और टेबल। आपसे पूछेगा बताओ time of operation of relay क्या है, तो देखो सबसे पहले क्या करना है, अगर आपको relay का ऑपरेटिंग टाइम निकालना है तो यहां पर टीएमएस लिखना है, वो आपको देगा क्वेश्चन में। तो टीएमएस देगा तो उसने टीएमएस कितना दिया, आप बोलोगे सर ठीक है टीएमएस मुझे उसने दे दिया पॉइंट वन, बट उसको मल्टीप्लाई करना है। ये इतनी बड़ी लाइन का मतलब क्या है, इतनी बड़ी लाइन का मतलब क्या है, पूरा पढ़ो धीरे धीरे, है ना। Time calculated from IDMT graph या टेबल, है ना, ग्राफ और टेबल, है ना, आईडीएमटी ग्राफ और टेबल, किसी टेबल या ग्राफ में आपको टाइम दिया होगा, टाइम कहां से कैलकुलेट करना है, तो देखो time calculate from IDMT table, और किसके रेस्पेक्ट में, तो करस्पॉन्डिंग टू पीएसएम। तो पीएसएम के रेस्पेक्ट में टाइम लेना है। तो बताओ अभी इस क्वेश्चन में पीएसएम कितना आया था, पीएसएम आया था फोर, और पीएसएम फोर आया था तो इस टेबल में जाओ, उस टेबल में पीएसएम फोर दे रखा है, उसके करस्पॉन्डिंग टाइम कितना दे रखा है, वो सिक्स दे रखा है, वो लाके यहां पर रख दो, तो सिक्स इंटू पॉइंट वन हो जाएगा पॉइंट सिक्स। बस ये हो गया time of operation of relay. समझ में आ गया? हाँ, ऋषि कुमार, बिट्टू कुमार एकदम सही आंसर है। पॉइंट सिक्स जो है वो करेक्ट आंसर है। तो अगर आपको ऐसा कभी न्यूमेरिकल पूछ लें जिसमें वो टाइम ऑफ ऑपरेशन पर जाए, तब आपको टेबल भी देगा और उससे आपको पूछेगा कि बताओ कितना टाइम लगेगा relay का। तो मेरे अकॉर्डिंग यहां से आप लोग बता दोगे कि अगर time of operation of relay पूछा जाए तो किस तरीके से हम निकालेंगे। चलिए चलिए अगले क्वेश्चन पर जल्दी से बताओ क्या आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है और इसका आंसर मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट को पता होगा। अब देखो आरजी ने पूछा है कि सर वेटेज किसका ज्यादा होता है सब्जेक्ट का। देखो अगर हम बात करें तो power system, मशीन और नेटवर्क, अगर आप अलग अलग एग्जाम के अकॉर्डिंग अलग अलग है। अगर आप SSC JE की बात कर रहे हो तो मशीन और power system दोनों मिलाकर कम से कम पचास मार्क्स, कम से कम बोल रहा हूं मैं, ये सिक्सटी भी चला जाता है कभी कभार। तो फिफ्टी क्वेश्चन जो है इन दो सब्जेक्ट से आएंगे या सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन है वो यहां से आएंगे हंड्रेड में से। uppcl JE की बात करोगे तो वहां पर जो है आपके पास में कम से कम आपके वहां पर मशीन और power system में से अगर हम बात करें तो वहां पर सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन जो है मशीन और power system में से आता है।
तो यूपीपीसीएल में भी 60-70 परसेंट, मतलब कोई सा भी एग्जाम दे दो यार, मशीन और power system मिलाकर लगभग 50 परसेंट तो आएगा ही आएगा। मतलब सबसे ज्यादा वेटेज रखता है या तो मशीन या power system, दोनों में से कोई भी एक। RRB JE में भी बात करोगे, RRB JE का जो सिलेबस है, टेक्निकल सिलेबस, वो सेम SSC JE का है, सेम SSC JE का, यानी कि SSC JE में जो आपके पास में सिलेबस होता है वही RRB JE का होता है। तो RRB JE में भी सेम आपके पास में ना, क्लियर। तो देखो यहां पर आपके सामने ये जो एक डायग्राम बना रखा है, मैंने पूछा है कि बताओ ये डायग्राम किसका है, तो ये डायग्राम है आपके पास में किसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो ध्यान रखना यहां पर मैंने तीन टाइप की relay बताई थी, कौन कौन सी, देखो तीनों नाम लिख रखे हैं। एक होता है आपके पास में impedance relay, impedance relay, impedance relay का जो लोकस होता है वो आपके पास में कुछ इस तरह का होता है। अगर आपको कभी पूछ ले एग्जामिनर कि बताओ इंपिडेंस relay का लोकस क्या होता है, तो इंपिडेंस relay का जो लोकस होगा वो आपके पास में क्या होता है, वो सर्कल होता है किसमें, आरएक्स प्लेन के अंदर। ये सर्कल होता है इंपिडेंस relay का, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर वो रिएक्टेंस relay की बात करें, अगर वो क्वेश्चन में सेकंड बात करेगा किसकी बताओ, रिएक्टेंस relay की, तो रिएक्टेंस relay का जो लोकस होगा वो रिएक्टेंस relay का लोकस होता है आपके पास में, वो मैं यहां पर बना देता हूं, वो होगा स्ट्रेट लाइन। रिएक्टेंस relay का लोकस जो होगा वो स्ट्रेट लाइन होगा और वो किस पॉइंट से पास आउट होगा, जीरो कॉमा एक्सएल से पास आउट होगा। ये एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है ना कि इंपिडेंस relay का लोकस क्या होता है, तो इंपिडेंस relay का लोकस होता है बेटा सर्कल, और आपके पास में जिसका सेंटर क्या होगा, जीरो कॉमा जीरो होगा। ये सेंटर पॉइंट होता है ना, इसको अपन बोलते हैं केंद्र बिंदु, तो वो जीरो कॉमा जीरो होगा। तो ये इंपिडेंस का होता है, ये रिएक्टेंस का होता है। तो देखो इंपिडेंस और रिएक्टेंस का ये हो गया, तो ये तो ऑलरेडी हो ही नहीं सकता आपके पास में इन दोनों में से। ये लोकस होता है किसका, महो relay का। तो महो relay का लोकस भी क्या होता है, जीरो, आपके पास सर्कल ही होता है, लेकिन सर्कल जीरो कोमा जीरो से कहां से होता है बताओ, पास आउट होता है। तो सर्कल होगा लेकिन जीरो कोमा जीरो से वो पास आउट होगा। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर लोकस क्या होगा, ध्यान रखना, सर्कल होगा लेकिन जीरो कोमा जीरो उसका सेंटर होगा। तो दोनों इंपॉर्टेंट है आपके पास में, क्लियर। SSC JE मेंस के लिए बेटा, मेंस के लिए जो है इनमें से किसी भी relay के बारे में थ्योरी आपको पूछ लेता है, मतलब भरोसा नहीं होता है। वैसे मेंस में ज्यादातर क्वेश्चन आता है मर्ज प्राइस protection का, power system के protection में से आपको पूछता है मर्ज प्राइस protection के बारे में पूछता है, नहीं तो इनके ऊपर न्यूमेरिकल आ जाता है, तो जो न्यूमेरिकल पोर्शन मैंने बताया या तो वो पूछ लेगा, नहीं तो ट्रांसफार्मर का मर्ज प्राइस protection आपसे पूछ लिया जाएगा। क्लियर। <coughs> R G thank you so much dear. चलिए मशीन power system भी मैं उतना ही अच्छा पढ़ाता हूँ डेफिनेटली। जब power system अपन जीरो से पढ़ेंगे, क्योंकि देखो यहाँ पर तो मैं मान के चल रहा हूँ आपको, है ना, कि बहुत सारी चीजें जो है वो आपको आती है और उसके बाद में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। लेकिन अगर मान लो आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ है तो फिर मैं जीरो से स्टार्ट करता हूँ वहां पर कि कुछ भी नहीं आता है। तो यहाँ पर जो है ध्यान रखना बहुत सारी चीजें, ये मैं ये डेरिवेशन भी करते हैं कि कैसे आया सर्कल, कैसे बना, बट अभी बस आपको ये याद रखना है कि अगर कभी भी ऐसा डायग्राम बना ले तो फिर आप आंसर लगाना इंपिडेंस relay, अगर वो ऐसा डायग्राम बना ले तो आप आंसर लगाना रिएक्टेंस relay, अगर वो ऐसा डायग्राम बना ले तो आप आंसर लगाना मोहो relay. तो ये आपके पास में क्या है, मोहो relay का जो लोकस होगा वो सर्कल होगा और वो जीरो कोमा जीरो से क्या होगा आपके पास में गुजरेगा। ध्यान रखना जीरो कोमा जीरो से पास आउट होगा। आपको एग्जाम में यही क्वेश्चन ऐसा भी पूछ लिया जाता है, the locus of relay is a circle passing through zero comma zero. तो आपसे पूछता है कि बताओ वो relay कौन सी है, तो किस relay का जो लोकस है वो जीरो कोमा जीरो से पास आउट होता है, तो आपका आंसर होगा मोहो relay. तो मोहो relay का लोकस जो होगा वो जीरो कोमा जीरो से पास आउट होगा, लेकिन हाँ इंपिडेंस relay का जो लोकस होगा वो जीरो कोमा जीरो उसका सेंटर होगा, उससे वो पास आउट नहीं होगा। और बाकी रिएक्टेंस relay तो स्ट्रेट लाइन है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर इसका आंसर होगा आपके पास में ऑप्शन डी। चलिए अगले क्वेश्चन पर अगर हम बढ़े तो बताओ जल्दी से क्या आंसर होगा। अभी मैंने नाम लिया था और वो उसी का क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। तो चलिए जल्दी से बताओ, देखते हैं इस बार जो है वो सही आंसर कौन देता है इस क्वेश्चन का। आपसे बोला है the use of merge price protection is applicable to. Merge price protection किसके लिए एप्लीकेबल होता है ये आपसे पूछा हुआ है। क्या आंसर होगा? तो ध्यान रखना मर्ज प्राइस protection, जो मर्ज प्राइस relay होती है ना, जो आपके पास में डिस्टेंस डिफरेंशियल relay होती है, या और आप बोल सकते हो परसेंटेज डिफरेंशियल relay ना, percentage differential, percentage differential relay, उसी को बोला जाता है आपके पास में मर्ज प्राइस relay भी बोलते हैं। परसेंटेज डिफरेंशियल relay को मर्ज प्राइस relay भी अपन बोलते हैं। और नेक्स्ट अगर हम बात करें, इसी को बोला जाता है बायस relay, बायस्ड relay. तो ध्यान रखना आपको एग्जामिनर परसेंटेज डिफरेंशियल relay के बारे में बात कर रहे हैं, मर्ज प्राइस relay के बात कर के बारे में बात कर रहे हैं, या बायस्ड relay के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। इनमें से किसी के भी बारे में बात करें वो तीनों का मीनिंग सेम ही होता है। तो उसने बोला क्वेश्चन के अंदर कि आपके पास है मर्ज प्राइस protection किसके लिए यूज करते हैं। तो ध्यान रखना मैंने अभी आपको क्या लिखाया था स्टार्टिंग में, जब मैं आपको थ्योरी वाला पार्ट मैंने आपको बताया था, तो देखो थ्योरी वाले में मैंने आपको यहां पर ये पॉइंट लिखा है यहां पर अगर आप देखोगे स्टार्टिंग में अगर आपने क्लास देखी होगी तो मैंने आपको यहां पर लिखाया था डिफरेंशियल relay के बारे में। मैंने बोला था डिफरेंशियल relay दो टाइप की होती है, ordinary differential relay and second होती है आपके पास में सेकंड, ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया था और फिर मैंने आपको बताया परसेंटेज डिफरेंशियल relay. और मैंने आपको यहां पर यह भी पॉइंट लिखाया कि ऑर्डिनरी डिफरेंशियल relay या डिफरेंशियल relay जो है हम या तो ट्रांसफार्मर या अल्टरनेटर के protection के लिए हम यूज करते हैं। किसके लिए? ट्रांसफार्मर या अल्टरनेटर के protection के लिए हम यूज करते हैं। तो आपका आंसर क्या होगा? तो यहां पर इस क्वेश्चन का आंसर अगर आप देखोगे तो आपके पास में इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? तो मर्ज प्राइस relay जो है वो किसके protection के लिए यूज किया जाता है? तो ध्यान रखना आपका आंसर होगा merge price protection is also called, नहीं इससे पहले वाला न्यूमेरिकल है कि मर्ज प्राइस protection जो है वो आपके पास में किसके लिए यूज करते हैं? आपका आंसर होगा अल्टरनेटर। क्लियर? हाँ चलिए, तो आपके पास में क्या होगा? आंसर होगा transformer and alternator, correct answer है। तो आंसर आएगा ऑप्शन ए। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप दे सकते हो, वैसे मैं आपको बता चुका हूं, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोगों को आना चाहिए, फास्ट रिप्लाई करो, क्या आंसर आएगा? आपसे बोला है क्वेश्चन के अंदर merge price current protection is also called, merge price protection को क्या बोला जाता है आपके पास में, क्या बोलते हैं अपन? जल्दी से महेश्वर कुमार, ऋषि पटेल, सभी लोगों को रिप्लाई करना है कि मर्ज प्राइस protection को ही हम क्या बोलते हैं, किस नाम से बोला जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया कि मर्ज प्राइस relay जो है ना वो और कुछ नहीं है, वही परसेंटेज डिफरेंशियल relay है। तो मर्ज प्राइस protection को आप डिफरेंशियल protection भी बोल सकते हो, है ना। तो यहां पर अंडर वोल्टेज protection नहीं होता है, over volt over current protection भी नहीं होता है, डिफरेंशियल protection जो है वो आप बोल सकते हो। तो आपके पास में आंसर क्या आएगा? मर्ज प्राइस protection जो है उसी को हम क्या बोल के चलते हैं, वो हम डिफरेंशियल protection भी बोल के चलते हैं ना। तो आपका आंसर होगा कि डिफरेंशियल protection जो है वो करेक्ट आंसर आएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है ना। तो देखो आपको अभी आज वाली जो क्लास अपन ने पढ़ी है इसमें आपको एक तो डिफरेंशियल relay के बारे में आपको पता लग गया होगा कि डिफरेंशियल relay क्या होती है, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछता है। आपको डिस्टेंस relay के बारे में पता लग गया होगा कि डिस्टेंस relay कौन कौन सी होती है, इंपिडेंस relay होती है, रिएक्टेंस relay होती है और महो relay होती है, उसके बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। प्लस आपको पिकअप करंट और पीएसएम और time of operation of relay का न्यूमेरिकल कैसा पूछेगा वो भी आपको पता लग गया होगा। किसी भी ट्रांसमिशन लाइन के protection के लिए मिनिमम तीन relay यूज की जाती है, वो भी आपको पता लग गया होगा कि तीन relay कौन कौन सी होती है, तो वो सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल गई होगी। और मेरे अकॉर्डिंग यहां पर अभी तक अपन ने जितना पॉइंट पढ़े हैं ना वो सारे आपको क्लियर होंगे।
अब ध्यान रखना, कल के सेशन में जो हम बात करेंगे वो कल के सेशन में हम बात करेंगे फॉल्ट वाले टॉपिक पर, है ना, क्योंकि आपको पता है फॉल्ट में से भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ध्यान रखना कल की क्लास में फॉल्ट अपन पढ़ेंगे। तो आप लोगों को क्या करना है, जितना भी अगर आपको फॉल्ट आपने पढ़ा है, आपको आता है, तो आप वो रिवाइज करके आ सकते हो। नहीं तो मैं सेम जैसे आज क्वेश्चन के थ्रू अपन ने सारे कॉन्सेप्ट देखे हैं ना, कल भी अपन क्वेश्चन के थ्रू ही अपन कॉन्सेप्ट अपन देखने वाले हैं ना। तो कल के सेशन में हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा आपका फॉल्ट एनालिसिस, है ना। इसकी पीडीएफ जो है बेटा, इसकी पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। एप्लीकेशन पर जब आप कलाम बैच नाम से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट एक बैच चल रहा है, वहां पर उसको आप ज्वाइन करोगे, वहां पर आपको सारी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, है ना। तो वहां पर जाकर आप चेक कर सकते हो। तो पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पर मिलेगी। क्लियर गाइज? तो मेरे अकॉर्डिंग यहां तक आपको सभी को समझ में आ गया होगा और आज का सेशन आप सभी को बहुत एंजॉय किया होगा सभी लोगों ने। तो कल मिलते हैं और कल एक नए टॉपिक के साथ में, नई एनर्जी के साथ में कल अपन मिलते हैं। तब तक के लिए thank you, thank you so much.